Hello friends, welcome back. स्वागत है आपका Ancient History of India, भारत के प्राचीन इतिहास के लेक्चर नंबर 13 में। दोस्तों, लेक्चर नंबर 12 बेसिकली हमारा खत्म हुआ कि किस तरीके से 2000 बीसी से लेकर 600 बीसी के बीच में कल्चरल ट्रांजिशंस रहे, जिसमें लेक्चर नंबर 11 में बेसिकली हमने बात करी आर्यन इन्वेजन थ्योरी, उसके बाद हमने बात करी अर्ली वैदिक पीरियड, फिर ले, लेटर वैदिक पीरियड, फिर पुराण्स, फिर उपनिषद्स। लेक्चर नंबर 12 में बेसिकली हमने डिस्कशन किया कि बाकी जो कल्चरल एलिमेंट्स हमको दिखाई दिए बिटवीन 2000 बीसी एंड 600 बीसी। और लेक्चर नंबर 13, जैसा हमने लेक्चर नंबर 12 में आपको बोला, शुरुआत करता है रियल हिस्टोरिकल टाइम्स। और मैं आपसे इसलिए यह कहूँगा क्योंकि 600 बीसी के आसपास से हमको कौन सी डायनेस्टीज थे, कौन से किंग्स थे, क्या बेसिकली उनकी डायनेस्टिक क्रोनोलॉजी रही, साथ ही साथ important chronological details with reference to death of Lord Buddha available होने लग जाते हैं। इसका मतलब 600 बीसी से पहले की जो Ancient History है उसके जो सोर्सेज हैं उस पे जो लेवल ऑफ क्लैरिटी है उसके कंपैरिजन में अगर आप 600 बीसी के बाद जो आप सोर्सेज देखेंगे, चाहे वो लिटरेरी सोर्सेज हों, चाहे वो आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हों, चाहे वो रिलीजियस सोर्सेज हों, चाहे वो इंस्क्रिप्शंस हों, चाहे वो बेसिकली फॉरेन ट्रैवलर्स के अकाउंट हों, चाहे वो ग्रीक हिस्टोरियंस हों, इन सभी के कॉम्बिनेशन से हमको कहीं ज्यादा रिलायबल इंफॉर्मेशन अवेलेबल होने लग जाती है। दोस्तों, अगले 2 या 3 लेक्चर में इस पूरे पीरियड को हम डिटेल में कवर करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे कि किस तरीके से क्यों ये एक्चुअली पीरियड इतना हिस्टोरिकली इंपॉर्टेंट रहा। उसके बाद हम आपसे बात करेंगे कि किस तरीके से वो 16 Mahajanpadas पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट में स्प्रेड आउट थे। उसके बाद अगला हमारा डिस्कशन होगा कि उन 16 Mahajanpadas में से एक-एक करके हर महाजनपदा के क्या पिक्यूलियर फीचर्स रहे उस वक्त। उसके अलावा हम बात करेंगे कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लिटरेरी सोर्सेज हैं, कौन से इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं जिनको हम यूटिलाइज करेंगे इस 600 बीसी से लेके 300 बीसी के हिस्टोरिकल कंस्ट्रक्शन के लिए। उसके बाद फिर हम बात करना शुरू करेंगे कि किस तरीके से ये 16 या 16 जो महाजनपद थे इनमें से मगध अल्टीमेटली सबसे पावरफुल किंगडम के रूप में उभर कर आया। और मगध में भी किस तरीके से Haryanka dynasty, Shishunaga dynasty and फिर नंदा डायनेस्टी। उसके बाद हम बात करेंगे जो अलेक्जेंडर या मैसिडोनियन इन्वेजन रहा, या फिर पर्शियन ईरानियन इन्वेजन्स रहे। इसके अलावा जो इस पीरियड की बहुत सारी डिफरेंट साइट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, उनके जो इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, उसको भी हम एक एक करके आपसे डिटेल में डिस्कशन करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ पूरे डिस्कशन के दौरान हिस्ट्री तब तक कंप्लीट नहीं है, राजा महाराजा कौन किसका बेटा था, किसने किसको हराया जिताया, ये पुराना स्टाइल है हिस्ट्री पढ़ने का। लेकिन अब जो हिस्ट्री है वो पॉलिटिकल हिस्ट्री, वॉर हिस्ट्री के साथ साथ किस तरीके से कल्चरल चेंजेस आए, कैसे इकोनॉमिक चेंजेस आए, ट्रेड और कॉमर्स का क्या बेसिकली सीन रहा, इन सब के बारे में भी हम जानने की कोशिश करेंगे दोस्तों आज के लेक्चर में। तो आइए शुरू करते हैं lecture number 13 of the Ancient History या भारत के प्राचीन इतिहास का। सबसे पहले डिस्कशन हो जाए जो लॉर्ड बुद्धा और उनके जो फेवरेट डिसाइपल थे आनंदा, उनके बीच के डिस्कशन का। लॉर्ड बुद्धा जब आए बेसिकली कुशीनारा, तो एक ग्रूव के पास खड़े होके उन्होंने अपने डिसाइपल आनंद से कहा कि एक्चुअली ये जो जगह है कुशीनारा, मेरा जो फाइनल पासिंग डेज हो, मेरा जो अंतिम संस्कार हो, मेरे लास्ट के जो दिन हो, वो यहीं पर होने चाहिए। तो उनके जो डिसाइपल थे आनंद, उन्होंने कहा कि कुशीनारा में आप क्यों चाहते हैं कि आपके अंतिम राइट्स हों, आप यहां पे बेसिकली निर्वाणा अचीव करें, क्योंकि ये तो बहुत पिछड़ा सा जंगल टाइप का, मड हट्स का, इस तरीके का ये टाउन दिखाई देता है जो भगवान या लॉर्ड बुद्धा के हिसाब से अनवर्दी सा दिखाई देता है। डिसाइपल आनंद ने कहा लॉर्ड बुद्धा से कि कुशीनारा के अलावा बहुत सारे और टाउन्स जैसे चंपा, राजगृहा, श्रावस्ती, साकेत, कौशाम्बी, वाराणसी, चंदौली के पास वाराणसी, आनंदा, ये सारे के सारे सिटीज भी तो अवेलेबल हैं, तो क्यों आप सिर्फ कुशीनारा पे ही इतना ज्यादा एम्फेसाइज कर रहे हैं? लॉर्ड बुद्धा ने आनंद की इन सभी बातों को बहुत ध्यान से सुना और उन्होंने इन सारे ऑब्जेक्शंस को डिस्कार्ड कर दिया। उन्होंने अपने डिसाइपल आनंद को समझाया कि कुशीनारा हमेशा से एक बहुत ग्रेट इंपॉर्टेंट सिटी रही है, जिसका हिस्टोरिकल नाम रहा है कुसावटी, जो कि कैपिटल रही है एक माइटी किंग हुआ करते थे महासुदासना की। ये जो सिटी है ये रफली 12 योजनाज ईस्ट डायरेक्शन में और 7 योजनाज basically north to south direction में मेजर करती है। और उस वक्त इसमें elephants, horses, chariots, drums, tabards, lute, song, cymbals etcetera बहुत चहल पहल, eat drink and be merry type का माहौल रहा करता होगा। इनफैक्ट लॉर्ड बुद्धा ने कहा कि ये जो सिटी है कुशीनारा या कुशावटी, ये अलकनंदा से कम नहीं है। और उन्होंने अलकनंदा से क्यों कंपेयर किया होगा? क्योंकि अलकनंदा को royal city of the gods कहा जाता है। और इस वजह से जो मेरा लास्ट समय होगा, अंतिम समय होगा, लास्ट राइट्स होंगे, मेरी लास्ट ब्रेथ होगी, ये एक्चुअली कुशीनारा या कुशावटी में ही होनी चाहिए। ये जो कॉन्वर्सेशन है जिसके बारे में हमने डिस्कशन किया between Lord Buddha and his favourite disciple Ananda, ये बेसिकली मेंशन है महापरिनिब्बाना सुत्ता, जो कि पार्ट है दिग निकाय का। गंगे वैलीज में सिक्स सेंचुरी बीसी अगर आप देखें तो वो पूरा पीरियड एक बहुत एक्सेप्शनली इंटेंस और बहुत इंपॉर्टेंट फिलोसॉफिकल इंक्वायरी से भरा हुआ रहा, जो चाहे पॉलिटिकली आप देखें, सोशली देखें, इकोनॉमिकली देखें, जो डिफरेंट चेंजेस तेजी से आ रहे थे खासतौर से गंगा वैली रीजन में, उसके लिए बहुत सिग्निफिकेंट रहा। 600 बीसी एक बॉल पार्क नंबर आप कह सकते हैं, एक अप्रोक्सीमेट पॉइंट आप कह सकते हैं, क्योंकि आप क्वेश्चन कर सकते हैं 700 क्यों नहीं, 650 क्यों नहीं, 550 क्यों नहीं, लेकिन कई सारे हिस्टोरिकल एविडेंस को देखने के बाद पर्टिकुलरली नॉर्थ इंडिया में ऐसा लगता है कि 600 बीसी का जो अप्रोक्सीमेट पॉइंट है, ये हिस्टोरिकल कंटिन्यूअम में जो रैपिड चेंजेस आए उसमें एक लैंडमार्क माइलस्टोन कहा जा सकता है। और ये जो 600 बीसी का डेट या टाइम या फेज हमने पिन पॉइंट किया है, या इसके बाद के जितने भी टाइम क्रोनोलॉजी है, ये सभी डिपेंड करते हैं कि लॉर्ड बुद्धा की जो डेट है उनके डेथ की, उसको क्या माना जाए। क्योंकि जितने भी रेफरेंसेस हमको देखने को मिलते हैं बाद में, ज्यादातर रेफरेंसेस लॉर्ड बुद्धा की डेथ के कंपैरिजन में ही दिए गए हैं। तो इस वजह से क्या डेट होगी किस इवेंट की, ये सब कुछ इस पे आके अटक जाता है कि लॉर्ड बुद्धा की डेथ किस ईयर में मानी जाए या किस सेंचुरी में मानी जाए। और ये जो लॉर्ड बुद्धा की डेथ का इवेंट है, इसको बुद्धिस्ट ट्रेडिशन में कहा जाता है परिनिब्बाना। और ये बहुत सेंट्रल है, जितनी भी क्रोनोलॉजीज हैं अर्ली हिस्टोरिकल डायनेस्टीज की या पोस्ट वैदिक टेक्स्ट की या फिर हिस्टोरिकल जो चेंजेस हुए इन टेक्स्ट में, उन सब के लिए जो मेजर लिंच पिन है या मेजर बेसिकली अप्रोक्सीमेशन पॉइंट है, वो है लॉर्ड बुद्धा's डेथ या परिनिब्बाना।
दीपवंश और महावंश के हिसाब से अगर आप देखें तो उन्होंने कहा कि जिसको हम कहते हैं Ashoka the great, Ashoka the great का जो कॉन्सिक्रेशन या ताजपोशी हुई वो परिनिब्बाना या लॉर्ड बुद्धा की डेथ के 218 साल बाद, after 218 years from the date of death of Lord Buddha. मतलब सब कुछ लॉर्ड बुद्धा की डेथ से रेफरेंस किया हुआ दिया है। कई अप्रोक्सीमेशन के हिसाब से लॉर्ड बुद्धा की डेथ रफली 544 या 543 बीसी के आसपास रही होगी और बहुत लोगों को ये एक्चुअली एक अनकरेक्टेड लॉन्ग क्रोनोलॉजी के रूप में लगता है। जो थेरावेड कम्युनिटीज हैं साउथ इंडिया में, साउथ ईस्ट एशिया में, वो इस 544 या 543 बीसी की जो डेट है परिनिब्बाना की, इसको मानते हैं, सेलिब्रेट करते हैं या मार्क करते हैं एज बुद्धा बुद्धा शासन या फिर बुद्धिस्ट एरा। ये जो अनकरेक्टेड लॉन्ग क्रोनोलॉजी है जिसमें लॉर्ड बुद्धा की डेथ को 544 543 बीसी बेसिकली मार्क किया गया है, इसको बाद में कई हिस्टोरियंस ने करेक्ट किया और क्योंकि लॉर्ड बुद्धा की डेथ की डेट को करेक्ट किया गया तो उनके हिसाब से जो बाकी डेट्स मैप की गई थी, चाहे वो अशोका द ग्रेट का कॉन्सेक्रेशन या ताजपोशी हो या बाकी जो हिस्टोरिकल इवेंट्स रहे, उनको भी फिर बाद में करेक्ट करना पड़ा। तो ये जो अनकरेक्टेड लॉन्ग क्रोनोलॉजी रही, अब कही जाने लगी करेक्टेड लॉन्ग क्रोनोलॉजी। और इस करेक्टेड लॉन्ग क्रोनोलॉजी के हिसाब से लॉर्ड बुद्धा का जो डिमाइस था, डेथ थी, वो ऐसा लगता है रफली 486 टू 477 बीसी रही होगी। इसका मतलब जो अनकरेक्टेड लॉन्ग क्रोनोलॉजी है उसमें 544 से 543 बीसी ये और ज्यादा बाद में आकर अब रफली हो गया 486 टू 477 बीसी के आसपास में। एक और हाइपोथेसिस है कि जो शॉर्ट क्रोनोलॉजी है ये बेसिकली बेस्ड है हमारे संस्कृत और चाइनीज सोर्सेस पे, जिसमें इस बात को असर्ट किया गया है कि बुद्धा की डेथ और अशोका के कॉन्सेक्रेशन के बीच में रफली 100 इयर्स का गैप रहा होगा। और इस हिसाब से अगर आप देखें तो परिनिब्बाना ऐसा लगता है रफली 368 बीसी के आसपास फॉल करता है। रिसेंटली अगर आप देखें तो लॉर्ड बुद्धा की क्या एग्जैक्ट डेट लेनी चाहिए, इस पे काफी डिबेट अभी भी चल रही है।
लेकिन अगर आप पाली क्रॉनिकल्स देखें और पाली लैंग्वेज के जो क्रॉनिकल्स हैं उसमें लिस्ट ऑफ एल्डर्स है, उनके हिसाब से परिनिब्बाना या लॉर्ड बुद्धा की डेथ रफली 400 टू 350 बीसी के बीच में होनी चाहिए। और पाली क्रॉनिकल्स के हिसाब से लॉर्ड बुद्धा की रफली जो लाइफ थी रफली 80 इयर्स के आसपास थी। तो कुल मिला के जो डिबेट है कि एग्जैक्ट डेट क्या रही होगी ये अभी भी चल रही है। लेकिन for our own reference and to settle this debate, जो इंडियन स्कॉलर्स हैं वो रफली 480 बीसी की जो ये डेट है इसको बेसिकली प्रेफर करते हैं लॉर्ड बुद्धा की डेट या परिनिब्बाना के रूप में। अहरोरा का एक वर्जन है जो अशोका का एक माइनर रॉक एडिक्ट है, उसमें भी लिखा हुआ है इस इंस्क्रिप्शन में कि जो डेथ ऑफ बुद्धा है उससे रफली 256 इयर्स के बाद में ये जो एरोरा का अशोका का माइनर रॉक एडिक्ट 1 है इसको इश्यू किया गया। इसके हिसाब से अगर आप देखें तो परिनिब्बाना की डेट रफली 483 बीसी निकल कर आती है। तो इसका मतलब रफली जो इंडियन हिस्टोरियंस हैं, इंडियन स्कॉलर्स हैं, जो 480 बीसी लेकर चल रहे हैं लॉर्ड बुद्धा की डेथ को या परिनिब्बाना को लेके, मुझे लगता है हमारे रेफरेंस के लिए या ज्यादातर जो स्कॉलर्स हैं उन्होंने इस 480 बीसी की डेट को एक्सेप्ट अब कर लिया है। अब थोड़ा सा डिस्कशन हो जाए कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं, चाहे वो लिटरेरी सोर्सेज हो चाहे आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हो, जो ये पीरियड है 600 बीसी टू 300 बीसी, इसके बारे में इंफॉर्मेशन हमें देते हैं। क्योंकि ये जो पीरियड है 600 टू 300 बीसी, ये पहला टाइम, फर्स्ट टाइम हमें पॉसिबिलिटी जनरेट करता है कि हम अलग-अलग लिटरेरी सोर्सेज से जो इंफॉर्मेशन हमें मिलती है उसको कंपेयर करना शुरू कर दें। तीन इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं। पहला इंपॉर्टेंट सोर्स पाली कैनन। जो पाली टेक्स्ट है या पाली कैनन ऑफ बुक्स है या Pali canon of inscriptions etcetera है, ये एक होमोजीनियस सोर्स ऑफ हिस्ट्री नहीं है। पाली कैनन में अगर आप सुत्त पिटक देख लें, उसकी जो पहली चार बुक्स हैं, दिग, मजिम, संयुत, अंगुतारा, और उसके अलावा जो पूरा का पूरा इंटायर विनय पिटक है, यह कंपोज हुआ होगा रफली फिफ्थ एंड थर्ड सेंचुरी के बीच में।
पाली कैनन का जो सुत्त निपता है वो भी रफली फिफ्थ और थर्ड सेंचुरी के बीच में ही कंपोज हुआ होगा। इसका मतलब जब ये कंपोज किए जा रहे थे तो एक्चुअली उस वक्त की पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिक जो कंडीशंस होगी या हिस्ट्री होगी, उसका रिफ्लेक्शन हमें इन सब में पाली कैनन में दिखाई देगा। जो खुदक निकाय है, जो कि सुत्त पिताका की फिफ्थ बुक है, उसके अलावा जो अभिधम्म पिताका है, ये एक्चुअली बाद के वर्क है, लेटर वर्क है। इस वजह से उनको शायद इस 600 बीसी से 300 बीसी के एक्चुअली फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन के रूप में यूज किया जाना थोड़ा सा अनरिलायबल हो सकता है। लेकिन सुत्त पिताका की फर्स्ट फोर बुक्स, पूरा का पूरा विनय पिताका और सुत्त निपता, ये fifth to third century BC के बीच में ही कंपोज किए गए। इस वजह से इनको काफी रिलायबल सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन इस पूरे पीरियड बिटवीन 600 बीसी टू 300 बीसी का माना जा सकता है। अगर आप ज्योग्राफिकल कॉन्टेक्स्ट देख लें तो ये जो कॉम्पोजिशन हुआ है पाली कैनन का, ये रफली हुआ है मिडिल गैंगे वैली, जो कि अगर आप मॉडर्न डे देख लें इंडिया का तो ये मॉडर्न बिहार और ईस्टर्न यूपी के आसपास फॉल करता है। पाली कैनन कई बार जो जातकाज हैं, और जातकाज क्या हैं, जो खुदक निकाया है उसकी जो 15 बुक्स हैं उनमें से एक बुक को कहा जाता है बेसिकली जातकाज। ये ऐसा लगता है कि कई हिस्टोरियंस ने सिर्फ जातकाज के बेस पे सिक्स सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी बीसी के आसपास की हिस्ट्री कंस्ट्रक्ट करने के लिए हेवीली रिलाय किया है। इसी बेसिस पे उन्होंने मौर्यन, पोस्ट मौर्यन पीरियड्स की हिस्ट्री को रिकंस्ट्रक्ट किया है। लेकिन we have to be very careful, क्योंकि जो जातकाज हैं, जो हमने कहा कि खुदक निकाया और अभिधम्म पिताका दोनों ही लेटर वर्क्स हैं, जो रफली थर्ड सेंचुरी से सेकंड सेंचुरी बीसी के बीच में या थर्ड सेंचुरी से सेकंड सेंचुरी सी के बीच में कंपोज हुई, उनको हम रिलायबल सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन नहीं ले सकते इस 600 बीसी से लेके 300 बीसी की विंडो की हिस्ट्री को कंस्ट्रक्ट करने के लिए। तो पहला हमारा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन हो गया पाली कैनन। जो सेकंड सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन होगा वो होगा कि जो टेक्स्ट हैं जो बिलोंग करती हैं ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन को, जिसमें पर्टिकुलरली जो हमारे पुराण्स हैं वो डायनेस्टिक हिस्ट्री को रिक्रिएट करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है। जो पुराण के लेटर सेक्शंस हैं वो पुराने किंग लिस्ट क्लियरली हमको प्रोवाइड करती हैं, लेकिन उसमें कुछ इश्यूज भी हैं। जैसे पुराण्स में कई सारे ए इंफॉर्मेशन एक दूसरे को कंट्राडिक्ट करती है। कई बार पुराण्स में एक्चुअली जो डिफरेंट मेंबर्स हैं, डिफरेंट रूलर्स हैं, डिफरेंट क्रोनोलॉजी है, उसको भी थोड़ा सा मिक्सअप होते हुए देखा गया है। तो ये पुराण या ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन का एक पार्ट पुराण हो गया हमारा second important source of information. और ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन में ही अगर आप देखें तो अगर हम बात कर लें हमारे एपिक्स की, संस्कृत एपिक्स की, रामायण एंड महाभारता की, तो उनको हम एक्चुअली एक जनरल अंडरस्टैंडिंग के लिए तो यूज कर सकते हैं, एक comparative perspective of cultural practices develop करने के लिए तो यूज कर सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट क्रोनोलॉजी क्योंकि आर्कियोलॉजी से सपोर्टेड अभी तक हमको नहीं मिली है और उनका कॉम्प्लेक्स इंटरनल क्रोनोलॉजी है रामायण और महाभारत दोनों का, इस वजह से उनको हिस्टोरिकल रिकंस्ट्रक्शन के लिए सिर्फ लिमिटेड लेवल तक ही रिलाई किया जा सकता है। ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन का जो एक और इंपॉर्टेंट सोर्स है जो कि धर्मशास्त्रा लिटरेचर के पार्ट हैं, गृह सूत्रास एंड धर्म सूत्रास। जो धर्म सूत्रास हैं गौतम के या अपस्टंबा के या बौद्धायन के या वशिष्ठा के, ये ऐसा लगता है कंपोज हुए 600 बीसी से 300 बीसी के आसपास में दोस्तों। तो इनको भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स और लिटरेरी सोर्स के रूप में यूज किया जा सकता है। धर्म सूत्रास के अलावा जो प्रिंसिपल शौर्य सूत्रास हैं, उसके अलावा अगर आप देखें गृह सूत्रास हैं, इन सबको भी यूटिलाइज किया जा सकता है हमारे historical reconstruction from 600 BC to 300 BC. जो थर्ड इंपॉर्टेंट सोर्स हो गया, तो पहला इंपॉर्टेंट सोर्स हो गया पाली कैनन, दूसरा इंपॉर्टेंट सोर्स हो गया हमारे ब्राह्मणिकल टेक्स्ट जिसमें हमारे पुराण्स हैं, हमारे संस्कृत एपिक्स हैं, उसके अलावा हमारे गृह सूत्रास, धर्म सूत्रा लिटरेचर हैं। जो तीसरा इंपॉर्टेंट सोर्स हो गया इस पीरियड के लिए वो है जैना टेक्स्ट। ये तीसरा मेजर ट्रेडिशन रिफ्लेक्ट करता है जिसको हम हिस्टोरिकल सोर्स मटेरियल के रूप में यूज कर सकते हैं for the 600 BC to 300 BC historical window. कई सारी कैनोनिकल टेक्स्ट हैं जैना टेक्स्ट की, जिसमें जैसे भगवती सूत्रा, जैसे परिशिष्ट परवान, इनको हम यूटिलाइज बेसिकली कर सकते हैं इस पूरे पीरियड के लिए। अगर हम कंपेयर करें बुद्धिस्ट लिटरेचर, पुराणिक लिटरेचर, जैना टेक्स्ट, तो आपको क्या लगता है कि डायनेस्टिक हिस्ट्री रिकंस्ट्रक्ट करने में इन तीनों सोर्सेज में कितनी हमें यूनिफॉर्मिटी दिखाई देगी? या क्या आपस में एक दूसरे से बहुत ज्यादा अग्री करते होंगे? सेम ही रफली टाइम फ्रेम में तीनों सोर्सेज कंपोज किए गए हैं, लिखे गए हैं। ऐसा नहीं है। अनफॉर्चुनेटली तीनों सोर्सेज में अग्रीमेंट से ज्यादा कहीं ज्यादा डिसएग्रीमेंट दिखाई देते हैं और तीनों ही सोर्स में बहुत सारी इंफॉर्मेशन इनकम्प्लीट है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन इनकरेक्ट है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन हो सकता है एक दूसरे को कंट्राडिक्ट करते हुए दिखाई देती है। और यह भी फैक्ट है कि ये तीनों सोर्सेज एग्जैक्टली सेम टाइम पे कंपोज नहीं हुए, डिफरेंट टाइम्स पे कंपाइल किए गए और तीनों सोर्सेज के जो कंपोजर्स थे उनका पर्सपेक्टिव भी डिफरेंट था इनको लिखने का, कंस्ट्रक्ट करने का, रिकंस्ट्रक्ट करने का। तो जाहिर सी बात है जब पर्सपेक्टिव डिफरेंट हो, डिफरेंट टाइम फ्रेम्स में इनको बेसिकली कंपाइल किया गया हो, तो डिफरेंसेस तो आ ही जाते हैं। इनके अलावा इंडिजीनियस सोर्सेज अगर आप देख लें तो इंडिजीनियस सोर्सेज हमारे हो गए। इंडिजीनियस सोर्सेज के अलावा बहुत सारे इंटरनेशनल सोर्सेज भी आप कह सकते हैं, जैसे Greek and Latin narratives of Alexander's military career, कि जब अलेक्जेंडर ने इन्वेड किया इंडियन सब कॉन्टिनेंट को, तो जो ग्रीक और लैटिन हिस्टोरियंस नैरेटिव्स लिखे गए उस वक्त by writer such as Arrian, Curtius, Ruffo, Diodorus, Caecilius या प्लूटार्क एंड जस्टिन, उस वक्त की क्या सिचुएशन रही होगी, खासतौर से north west part of Indian subcontinent, उसका रिफ्लेक्शन भी हमें दिखाई देता है फॉरेन अकाउंट्स में। इसके अलावा अलेक्जेंडर का जो इन्वेजन हुआ और कब अलेक्जेंडर ने इंडिया को इन्वेड किया होगा, 327 टू 326 बीसी, तो उस वक्त की क्या पॉलिटिकल सिचुएशन रही होगी नॉर्थ वेस्ट इंडिया में, अलेक्जेंडर की लाइफ, कैरियर, ये तो पूरे ग्रीक और रोमन वर्ल्ड का बेसिकली एक लेजेंड के रूप में उसको पोर्ट्रे किया गया है। तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमें ग्रीक एंड लैटिन नैरेटिव्स या सोर्सेस से भी मिलती है दोस्तों। तो इससे पहले हम जो लिटरेरी सोर्सेस हैं, Pali canon, Brahmanical text, Jaina text, Buddhist text और इसके अलावा basically Greek and Latin narratives. इस डिस्कशन को खत्म करने से पहले मुझे लगता है एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन हो जाए, जैसे कि हमारे कुछ प्राइमरी सोर्सेज हैं, फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन जिससे हमको मिलती है, और उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है पाणिनि की अष्टाध्यायी। पाणिनि एक्चुअली एक संस्कृत ग्रामेरियन थे जो कि रफली फिफ्थ या सिक्स सेंचुरी बीसी के आसपास एग्जिस्ट करते होंगे, और उनका जो मेजर बहुत फेमस वर्क है अष्टाध्यायी, ये ऐसा लगता है कि ये ओल्डेस्ट, सबसे पुरानी सर्वाइविंग संस्कृत ग्रामर है जो ब्रिलियंट इंटेलेक्चुअल अचीवमेंट को रिप्रेजेंट करती है। अष्टाध्यायी में जो कि डिफरेंट रूल्स हैं संस्कृत ग्रामर के, उनको लिखा गया है रफली 3996 सूत्रास में। ये सूत्रास शॉर्ट हैं, हाईली कंप्रेस्ड हैं, हाईली कॉन्डेंस्ड स्टेटमेंट्स के रूप में लिखे हुए हैं दोस्तों, लेकिन इसमें बहुत क्लैरिटी है और बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज है कि संस्कृत के रूल्स, ग्रामर क्या होने चाहिए। पाणिनि ने जो ग्रामेटिकल रूल्स हैं संस्कृत को उस वक्त existed in that time period, उनको प्रॉपरली मैप आउट किया है, और इस वजह से पाणिनि की जो अष्टाध्यायी है, इसको, इस बुक को एक लैंडमार्क माना जाता है in the history of Sanskrit language and literature. और ये बुक ही ट्रांजिशन को मार्क करती है वैदिक संस्कृत से अब जो हम देखते हैं क्लासिकल संस्कृत की तरफ। इसका मतलब पणिनी से पहले भी संस्कृत ग्रामेरियंस होते होंगे, लेकिन शायद पणिनी पहले ऐसे संस्कृत ग्रामेरियन थे जिन्होंने अपनी खुद की स्कूल ऑफ ग्रामर को एस्टैब्लिश किया। उसके बाद उन्होंने पूरे रूल सेट को प्रॉपरली कंपाइल किया और इस वजह से पणिनी का जो अचीवमेंट माना जाता है संस्कृत ग्रामर में, वो बाकी संस्कृत ग्रामेरियंस के मुकाबले कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। जो पणिनी की ग्रामर थी, कई सारे सेंचुरीज तक ऐसा लगता है, जैसा हमने देखा वेदास जिस तरीके से ट्रांसमिट होते थे ओरल तरीके से, तो टीचर से स्टूडेंट को पणिनी की ग्रामर भी ऐसा लगता है कई सेंचुरीज में लार्ज एक्सटेंट तक ओरल इंस्ट्रक्शंस के थ्रू ही पास ऑन होती होगी। पणिनी के बाद आप देख लें, कत्यायन देख लें जो कि फोर्थ सेंचुरी बीसी में आए संस्कृत ग्रामेरियन, उसके अलावा पतंजलि आप देख लें जो कि सेकंड सेंचुरी बीसी में आए, दोनों ही पणिनी को अपने गुरु के रूप में, इनफैक्ट हॉनरिफिक भगवान के रूप में बेसिकली रिस्पेक्ट करते हैं। पतंजलि ने पणिनी के बारे में कहा है कि he was a very great teacher, और जो अष्टाध्यायी है it is a vast ocean of learning, महत शस्त्र उघा। इस वजह से उनके बाद जो यंग स्टूडेंट्स रहे उनके मन में पणिनी और उनके वर्क, लैंडमार्क वर्क अष्टाध्यायी के लिए एक मेजर रिस्पेक्ट रहा when it comes to rules on Sanskrit grammar. जो टेंथ सेंचुरी के राइटर हैं राजशेखर, जिन्होंने पाटलिपुत्र में जो कॉन्सेप्ट इंस्टीट्यूशन रहा बोर्ड ऑफ एग्जामिनर्स, उसकी काफी डिटेल में बेसिकली स्टडी की। और जो इलेवेंथ सेंचुरी के टेक्स्ट हैं जैसे कि सोमदेव का कथा सरित सागर, क्षेमेंद्र का बृहत कामांजरी, इन्होंने भी पणिनी और उनका जो कंट्रीब्यूशन रहा संस्कृत ग्रामर में, उसके अलावा बृहत कथा ऑफ गुना गुणाढ्या, इन्होंने भी पणिनी को वो ड्यू रिस्पेक्ट अपने वर्क में दिया है जो पणिनी ने अष्टाध्यायी के रूप में संस्कृत ग्रामर को उस वक्त कंट्रीब्यूशन दिया होगा। दोस्तों, पणिनी एक्चुअली एक टीचर हैं वर्षा, उनके स्टूडेंट रहे, और जो माइथोलॉजिकल स्टोरीज हैं उनके हिसाब से पणिनी एक पॉइंट पे हिमालयाज में मेडिटेट करने गए, वहां उनको गॉड लॉर्ड शिवा ने स्वयं ने एक नया सिस्टम ऑफ संस्कृत ग्रामर उनको दिया, और जब वहां से वापस आए तो उन्होंने अष्टाध्यायी लिखी जो कि संस्कृत ग्रामर जो पुरानी वैदिक संस्कृत थी उससे कुछ हटकर रही, और उससे जन्म बेसिकली हुआ वैदिक संस्कृत से ट्रांजिशन हुआ अब क्लासिकल संस्कृत की तरफ। साथ ही साथ पणिनी ने अष्टाध्यायी में इन रूल्स ऑफ ग्रामर्स को समझाने के लिए बहुत सारे important places, people, customs, institutions, coins, weights and measures, उसके अलावा उस वक्त के लोगों का बिलीफ्स एंड प्रैक्टिसेस क्या रही उसको भी बहुत इफेक्टिवली यूज किया है। इस वजह से जो हिस्टोरियंस हैं ये इन इंपॉर्टेंट सोर्सेस, चाहे पाली कैनन हो, चाहे ब्राह्मणिकल टेक्स्ट हो, चाहे जैना टेक्स्ट हो, चाहे बुद्धिस्ट टेक्स्ट हो, इनके अलावा ग्रीको रोमन बेसिकली जो नैरेटिव्स हैं, इनके अलावा पनिनी की अष्टाध्यायी को एक बहुत प्राइमरी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन माना जाता है when it comes to reconstruction of history of the 5th and 4th century BC। दोस्तों, तो ये बात हो गई हमारी कि लिटरेरी सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन क्या रहे। लिटरेरी सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन के साथ इस पूरे पीरियड में 600 बीसी और 300 बीसी के बीच में आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज ने भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। जैसे नॉर्थ इंडिया में जो फोकस रहा, जो कल्चर एसोसिएटेड रहा एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ पॉटरी, और वो पॉटरी रही NBPW, northern black polished ware. ये जो एनबीपीडब्ल्यू रहा, northern black polished ware phase, ये रफली सेवेंथ सेंचुरी से लेके सेकेंड या फर्स्ट सेंचुरी बीसी के आसपास तक एक्सपेंड करता होगा। इसको दो पार्ट्स में आप डिवाइड कर सकते हैं। जो अर्ली एनबीपीडब्ल्यू फेज था ये सेवेंथ सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी बीसी, और जो लेट एनबीपीडब्ल्यू फेज रहा ये थर्ड सेंचुरी से फर्स्ट सेंचुरी बीसी के आसपास रहा होगा। अभी इस पर्टिकुलर डिस्कशन के लिए हम किस पे फोकस करेंगे, जो इसका अर्ली फेज रहा between seven century BC to third century BC. अगर हम कुछ रीसेंट रेडियो कार्बन डेट्स देखें, particularly Ayodhya district in UP, तो वहां पर एनबीपीडब्ल्यू फेज हमें ऐसा लगता है हो सकता है सेवेंथ सेंचुरी बीसी के बजाय 1000 बीसी तक भी जाता हो। मतलब हो सकता है कि एनबीपीडब्ल्यू फेज नॉर्थ इंडिया में खासतौर से गैंगेज रीजन में या गैंगे वैली में बहुत पहले से शुरू हो गया होगा। ये जो एविडेंस है अलग-अलग साइट से, नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर एनबीपीडब्ल्यू, ये हमें बहुत सारे पंच मार्क्ड कॉइन्स का भी इंडिकेशन देता है। इसका मतलब क्लियरली हमें पता लगता है कि पंच मार्क्ड कॉइन अब हमें पहली बार पूरे सब कॉन्टिनेंट में इंडिकेशन देते हैं कि मनी का यूज होना शुरू हो गया। किस पॉटरी के साथ एसोसिएटेड है पंच मार्क्ड कॉइन्स या beginning of the use of money in the subcontinent? NBPW, northern black polished ware. ये जो एनबीपीडब्ल्यू है इसका अगर आप नाम देखें थोड़ा सा मिसलीडिंग है, क्योंकि एक्चुअली ये सिर्फ, जैसे नाम है इसका नॉर्दर्न, तो ऐसा नहीं कि ये सिर्फ नॉर्थ इंडिया में ही मिलती हो, हो सकता है इसकी शुरुआत नॉर्थ इंडिया में दिखाई दी हो, और ऐसा भी नहीं कि ये हमेशा सिर्फ ब्लैक ही हो, और ऐसा भी नहीं कि ये हमेशा पॉलिश्ड ही हो। तो ना ही ये हमेशा नदर्न रही, ना ही हमेशा ब्लैक रही, ना ही हमेशा ये पॉलिश्ड रही।
लेकिन जो एनबीपीडब्ल्यू है ये एक well fired wheel made deluxe pottery है जो कि वेल लेविगेटेड जो क्ले होती है उसकी बनाई जाती है। ये फाइन वेयर है, कई बार एज थिन एज 1.5 mm के आसपास भी देखा गया है। और ब्लैक के अलावा इसको और बहुत सारे शेड्स, डिफरेंट कलर्स में भी देखा गया है। जो जनरली शेप्स बनाए गए इस एनबीपीडब्ल्यू में वो straight, convex, tapering, corrugated sides, dishes, उसके अलावा dishes with straight sides, knob lids, etcetera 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 देखने को हमें मिले हैं। जो पॉटरी है उसका जनरली ग्लॉसी, चमचमाता हुआ या चमकता हुआ सरफेस देखा गया है। किस एग्जैक्ट तरीके से ग्लॉसी सरफेस अचीव किया गया ये बहुत क्लियर नहीं है दोस्तों। अलग-अलग थ्योरीज हैं। कई लोगों को कहना है कि बेसिकली क्ले में वाटर मिला के इसको किया गया। कईयों का कहना है कि जो मैग्नेटिक आयरन ऑक्साइड है उसके थ्रू इसके लिए ब्लैक ग्लासी लुक को लाया गया, या फिर एप्लीकेशन ऑफ लिक्विड क्ले के थ्रू इसको लाया गया। जो एनबीपीडब्ल्यू है ये यूजुअली अनपेंटेड है, लेकिन कुछ इंस्टांसेस, हालांकि कम इंस्टांसेस हमको देखने को मिले हैं जिनमें डिजाइन्स भी हैं, जैसे बैंड्स हैं, वेवी लाइंस हैं, डॉट्स हैं, कॉन्सेंट्रिक एंड इंटरसेक्टिंग सर्कल्स हैं, सेमी सर्कल्स हैं, एटसेट्रा। और कई जगह हमें इसमें पेंट येलो और लाइट वर्मिलॉन में भी देखने को मिला है। जो पॉटरी है जो कि एनबीपीडब्ल्यू के डिस्क्रिप्शन से मैच करती है, ये फर्स्ट टाइम कब मिली होगी? कई सारी साइट्स में हमें फर्स्ट टाइम मिली नाइनटीन सेंचुरी, और सबसे पहले ये मिली हमें तक्षशिला में 1913 में। और तक्षशिला में 1930 में इसकी डिस्कवरी के बाद और बहुत सारी साइट्स पे, खासतौर से गैंगे वैलीज और उसके बाद भी हमको ये लगातार देखने को मिली। और अभी तक रफली 1500 से भी ज्यादा ऐसी साइट्स को डिस्कवर किया जा चुका है, जो कि अगर आप नॉर्थ साउथ में देख लें तो तक्षशिला से लेके चारसाज जो कि अमरावती या आंध्रा में वहां तक स्प्रेड आउट मिली है। साथ ही साथ अगर आप ईस्ट वेस्ट में देख लें तो प्रभास पाटन जो है गुजरात में, वहां से स्प्रेड होते होते ये जो तामलुक है बंगाल में वहां तक देखने को मिली है। मतलब इसका एक्सपांस तक्षशिला से लेके आंध्रा तक, गुजरात से लेके बंगाल तक हमको देखने को मिला है। बहुत सारी कॉन्सेंट्रेशन साइट्स हैं इसकी, चाहे वो पंजाब हो, हरियाणा हो, नॉर्थ राजस्थान हो, यूपी हो, बिहार हो, वेस्ट बंगाल हो। जो इसकी इंपॉर्टेंट एक्सकेवेटेड साइट्स हैं वो है रोपर इन पंजाब, राजा कर्णा का किला दौलतपुर हरियाणा, बैराट नो जोधपुरा राजस्थान, हस्तिनापुर, अतरंजी खेरा, कौशाम्बी, श्रावस्ती यूपी, वैशाली, पटना, सोनेपुर इन बिहार और पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, वेस्टर्न यूपी है। उसमें जो एनबीपीडब्ल्यू फेज है ये बेसिकली प्रीसीडेड, मतलब इससे पहले कौन सा फेज था? PGW phase, painted grey ware phase. और कुछ पीरियड के लिए पीजीडब्ल्यू के बाद एनबीपीडब्ल्यू पूरी तरह आने से पहले दोनों के बीच में कुछ ओवरलैप भी देखने को मिला है। वहीं ईस्टर्न यूपी और बिहार की आप बात कर ले, मतलब जैसे जैसे आप और ईस्ट में जाएंगे, एनबीपीडब्ल्यू से पहले कौन सा फेज आया? बीआरडब्ल्यू, पीजीडब्ल्यू नहीं।
ब्लैक एंड रेड वेयर आया ईस्टर्न यूपी एंड बिहार में, और पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, वेस्टर्न यूपी में एनबीपीडब्ल्यू से पहले आया पीजीडब्ल्यू फेज। तो दोस्तों ये एक हमारा डिस्कशन बेसिकली हो गया कि किस तरीके से ये पूरा पीरियड फ्रॉम 600 बीसी टू 300 बीसी में जो इंपॉर्टेंट लिटरेरी सोर्सेज हैं, इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं, और क्या डिबेट है लॉर्ड बुद्धा की डेथ को लेके, जिसको परिनिब्बान कहा जाता है बुद्धिस्ट ट्रेडिशन में, जिसके हिसाब से बाकी सारी डेट्स मैप्ड हैं, क्या पूरा डिस्कशन है। मुझे लगता है अभी तक का डिस्कशन आपको पूरी तरह क्लियर होगा और ये sets the stage for now taking us to the 16 great states of the Indian subcontinent. 16 Mahajanpad उस वक्त के इंडियन सबकॉन्टिनेंट के। चलिए शुरू करते हैं। आप लेटर वैदिक टेक्स्ट देख लीजिए, आप एपिक्स देख लीजिए, आप पुराण देख लीजिए, बहुत सारे एंशिएंट किंग्स, डायनेस्टीज सभी में मेंशन्ड हैं, लेकिन इन टेक्स्ट में जो ancient kings, dynasties, chronology, dates etcetera या पॉलिटिकल हिस्ट्री जो मेंशन्ड है वो सिक्स सेंचुरी बीसी से पीरियड से पहले उसको क्रॉस चेक करने का कोई रोबस्ट बेसिकली तरीका नहीं है। साथ ही साथ टेक्स्ट में जो डायनेस्टीज हैं, किंग्स हैं, रूलर्स हैं, उनके बारे में इंफॉर्मेशन कोलैबोरेट मतलब सपोर्ट करने के लिए उस डिटेल को हमारे पास बहुत ज्यादा सोर्सेज नहीं है। तो ऐसा लगता है कि जो हमारी एपिक पुराणिक जियोनोलॉजीज हैं उनका जो शुरू का पार्ट होगा, मतलब बहुत पुराना पार्ट होगा, वो क्लियरली मिथिकल है क्योंकि अभी तक हमें सपोर्टिव एविडेंस नहीं मिला है। लेकिन ऐसा लगता है कि जो बाद का पार्ट है वो हिस्टोरिकल बेसिस हमको प्रेजेंट करता है, क्योंकि कई सारे केसेस में हमको हिस्टोरिकल एविडेंस मिल चुका है उन टेक्स्ट में जो किंग्स हैं, डायनेस्टीज हैं, डेट्स हैं, मेंशन्ड है, उनको सपोर्ट करने को लेकर। जैसे किंग परीक्षित, जो किंग परीक्षित है जो कि बेसिकली कुरूज के किंग बने महाभारत की वॉर के बाद, और उनके जो बेटे हुए, सन हुए जन्मेजय और जनक जो कि किंग ऑफ विदेह बने, ये क्लियरली हिस्टोरिकल फिगर्स हैं जिन्होंने रफली नाइन सेंचुरी से लेकर सेवन सेंचुरी बीसी के बीच में रूल किया होगा। और सिक्स सेंचुरी बीसी के बाद में जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है नॉर्थ इंडिया, उसकी पूरी आउटलाइन, उसके कोलैबोरेटिव एविडेंस, उसके टेक्सचुअल एविडेंस, उसके आर्कियोलॉजिकल एविडेंस और ज्यादा रोबस्ट हमको दिखाई देते हैं। चाहे वो किंग्स हों, रिलीजियस टीचर्स हों, वो ऐसा लगता है कि वो ज्यादातर रियल और हिस्टोरिकल फिगर्स रहे होंगे। तो सिक्स सेंचुरी बीसी के बाद, 600 बीसी के बाद हमको कॉन्फिडेंस मिलने लगता है कि जो हमारे टेक्स्ट में रूलर्स हैं, डायनेस्टीज हैं, वॉर्स हैं, किंग्स हैं, वो एक्चुअली सिर्फ एक मिथिकल फिगर शायद नहीं है, एक्चुअल हिस्टोरिकल फिगर्स का रिफ्लेक्शन है।
जो स्टेट पॉलिटीज हैं, सोसाइटीज हैं, जो कि सिक्स्थ और फिफ्थ सेंचुरी बीसी में इमर्ज होने शुरू हुई, चाहे वो आप गंधारा देख लें नॉर्थ वेस्ट से या फिर ईस्टर्न इंडिया में आप अंगा देख लें, उसके अलावा मालवा रीजन तक पूरा ये एक्सटेंड होने लग गई। जो इंक्लूजन है असाका, जो कि अपर गोदावरी में है, इसका इंक्लूजन हुआ great states of the time. मतलब क्लियरली ये हमें बताते हैं कि जो विंध्यंस को क्रॉस करके, अशाका गोदावरी रिवर पे सिचुएटेड है, तो विंध्यंस के बाद में भी उस वक्त के जो ग्रेट स्टेट्स या महाजनपद थे वो एक्सटेंड हुआ करते थे। और उसके कुछ सेंचुरीज के बाद हमें साउथ इंडिया में भी सिटीज और स्टेट्स का इमरजेंस दिखाई देता है। मतलब ये इमरजेंस हमें नॉर्थ इंडिया में थोड़ा पहले दिखाई देता है, फिर ट्रांस विंध्यास के बाद दिखाई देता है, एंड इवेंचुअली साउथ इंडिया में भी सिटीज और स्टेट्स और किंगडम्स इमर्ज होना शुरू हो जाते हैं। जो बुद्धिस्ट और जो जैना टेक्स्ट हैं, ये दोनों ही 16 पावरफुल स्टेट्स, 16 सा महाजनपद के बारे में मेंशन करते हैं। और दोनों ही टेक्स्ट कहते हैं कि जो 16 पावरफुल स्टेट्स थे, जिनको महाजनपद भी कहा जाता है, ये रफली early part of six century BC में एग्जिस्ट करते थे। अच्छा, आप सोचेंगे जनपद क्या है? जनपद का मतलब एक ज्योग्राफिकल रीजन जिसमें अर्बन रूरल सेटलमेंट्स, उनके अलावा उनके जो इनहेबिटेंट्स हैं, पॉलिटिकल सिस्टम हो सकता है, सोशल सिस्टम हो सकता है, वो सारा एज ए यूनिट जब फंक्शन करते हैं तो उसको जनपद आप कह सकते हैं। आज भी यूपी में एक्चुअली डिस्ट्रिक्ट्स को जनपद ही कहा जाता है। तो हो सकता है महाजनपद मतलब कई डिस्ट्रिक्ट्स के बराबर एक जनपद उस वक्त रहा होगा। और इन 16 पावरफुल स्टेट्स या महाजनपद के अलावा बहुत सारे, जाहिर सी बात है, छोटे स्टेट्स, चीफडम्स, ट्राइबल प्रिंसिपैलिटीज भी रहा करती होंगी। अब आप सोच रहे होंगे कि कौन से हैं वो 16 16 महा पावरफुल जनपद या पावरफुल स्टेट्स। तो अंगुत्तरा निकाय में जो लिस्ट दी हुई है महाजनपदास की, वो है काशी, मतलब आज का बनारस। अभी मेरी पोस्टिंग है चंदौली में, जो कि पहले बनारस का पार्ट हुआ करता था, आज बनारस या वाराणसी या काशी के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है। तो जस्ट इमेजिन कि हमारे ये सिटीज कितने हजारों साल पुराने हैं, कब से एग्जिस्ट कर रहे हैं, कंटिन्यू कर रहे हैं। तो पहला हो गया काशी, फिर हो गया कुसाला या कोशाला, फिर हो गया अंगा, फिर मगध, फिर वज्जी या वृजी या माला, फिर हो गया चेटिया या छेड़ी, फिर वंशा या वत्सा, फिर कुरु, पांचाल, माछा या मत्स्य, फिर शुरासेना, असाका या अश्माका, फिर अवंती, गंधारा एंड फाइनली कंबोज।
जो महावस्तु है उसमें भी एक सिमिलर लिस्ट है, लेकिन जो शिबी है और दशरना है सेंट्रल इंडिया में, उनको बेसिकली रिप्लेस कर देते हैं जो नॉर्थ वेस्टर्न स्टेट है गंधारा और कंबोज के उनको। उसी तरीके से जो भगवती सूत्रा है उसमें भी 16 महाजनपद दिए हैं, लेकिन थोड़ी सी डिफरेंट लिस्ट है। लेकिन ऐसा दिखाई देता है कि हमारे डिस्कशन के लिए हिस्टोरियंस की जो मेजॉरिटी की राय है उसमें से ज्यादातर बेसिकली जो नाम है वो कॉमन है। और अभी हमने जिन 16 जनपद की लिस्ट आपको पढ़ के सुनाई, वो जो अंगुत्तरा निकाय में दी हुई है उसको ज्यादा रिलायबल माना जा सकता है। अच्छा, ये जो महाजनपद रहे इसमें दो क्लियरली टाइप के पॉलिटिकल सिस्टम्स या दो क्लियर टाइप की स्टेट्स उस वक्त एग्जिस्ट करती रही। एक तो मोनार्कियल, मोनार्कियल का मतलब है जिनके राजा हों, राज्य हों, जिनका एक single head of the state हो, और ज्यादातर वो हेरिडिटी रहा, मतलब कि राजा की डेथ के बाद उसका बेटा उसका राजा बनेगा, उसके बाद उसका बेटा राजा बनेगा, तो इसको आप कहेंगे मोनार्कीज। और दूसरे टाइप के जो किंगडम्स रहे, स्टेट्स रहे, पॉलिटिकल सिस्टम रहे, वो रहे नॉन मोनार्कियल स्टेट्स, जिनको गनाज या संघाज भी कहा गया। और दोनों के बारे में हम अगले कुछ मिनटों में डिटेल में आपके साथ डिस्कशन करेंगे। जो गनाज हैं या संघाज हैं, जो नॉन मोनार्कियल हैं, इसमें अगर आप देखें तो ये पॉलिटिकल सेंस में आपको टर्म्स यूज करते हुए दिखाई देती हैं, अष्टाध्यायी में भी या फिर मज्झिम निकाय में भी। अगर आप गण का ट्रांसलेशन करें या आप संघ का एक्चुअल ट्रांसलेशन करें तो इसका एक्चुअल ट्रांसलेशन हो जाता है रिपब्लिक। रिपब्लिक का मतलब है कि लोग एक्चुअली चुनते हैं अपने रूलर्स को, हेड ऑफ द स्टेट को। लेकिन आज की जो रिपब्लिक हम कह सकते हैं, जैसे इंडिया इज ए रिपब्लिक, उस वक्त शायद एग्जैक्ट सेम फैशन में नहीं रहा होगा। उस वक्त शायद लोगों के पास ये पावर कि वो अपने रूलर्स को खुद इलेक्ट कर सकें, वो शायद नहीं रही होगी। इसका मतलब उस वक्त के जो रूलर्स होंगे वो मोर और लाइक रिपब्लिक की बजाय ओलिगार्क बेसिकली होंगे, ओलिगार्कीज होंगे। मतलब कि कुछ लिमिटेड ग्रुप ऑफ पीपल, एक छोटे ग्रुप के थ्रू रूल किया जाता होगा पूरे स्टेट पर, महाजनपद पर। और जरूरी नहीं कि ये जो ग्रुप ऑफ पीपल हैं ये किसी भी तरीके से इलेक्टेड किए जाते होंगे कॉमन मासेस के थ्रू। इन 16 महाजनपद में से जो सबसे पावरफुल चार अगर महाजनपद आप कहें तो वो रहे मगध, कुशाला, वत्सा एंड अवंती। और इन सभी महाजनपद या छोटे बेसिकली जो जनपद होंगे, इनके बीच में कैसे रिलेशंस रहे, री अलायंसेस, मैरिज अलायंसेस, एक के साथ दोस्ती, दूसरे के साथ दुश्मनी, मिलिट्री अलायंसेस, वॉरफेयर, ट्रूस, ये टाइम के साथ फ्लक्चुएट होता रहा, चेंज होता रहा, जैसा कि हमेशा हमने हिस्ट्री में देखा है, जैसा आज भी मॉडर्न डे पॉलिटिकल सेटिंग में आप देखेंगे। इसके अलावा जो मैरिज अलायंसेस थी, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रहा इंटरस्टेट रिलेशंस का। लेकिन जब बात आ जाए अपने पॉलिटिकल एम्बिशंस को रियलाइज करने की, तो चाहे आपने किसी भी डायनेस्टी में शादी की हो, आप शायद भूल जाएंगे कि मेरे वहां पर पर्सनल रिलेशनशिप हैं और हो सकता है आपके पॉलिटिकल एम्बिशन उसको ओवरपावर कर दें। और ये चीज हमको इस दौरान भी इन 16 ग्रेट स्टेट्स महाजनपद की पॉलिटिकल हिस्ट्री में भी दिखाई देती है। जो किंगडम है काशी के, ये बेसिकली इनको काशी क्यों नाम दिया गया, वाराणसी ये जिसको आज बनारस कहा जाता है इसको, क्योंकि नॉर्थ में ये वरुण रिवर द्वारा बाउंडेड है और साउथ में ये असी रिवर द्वारा बेसिकली बाउंडेड है। और इस वजह से इन दो रिवर्स वरुण, वारा, असी, असी, तो इसलिए नाम पड़ गया लगभग वाराणसी, जिसको मॉडर्न बनारस भी कहा जाता है। ये गंगा रिवर के बैंक में सिचुएटेड है और रिलीजियसली, हिस्टोरिकली, पॉलिटिकली, इनफैक्ट जहां मेरी अभी पोस्टिंग है उस पर्टिकुलर सब डिवीजन में काशी, बनारस या वाराणसी का मेजर इन्फ्लुएंस आज भी देखा जा सकता है। जो जातक्स हैं वो कई काशी किंग्स के बारे में क्रोनोलॉजिकल तरीके से या उस वक्त की पॉलिटिकल पैरामाउंसी की क्या सिचुएशन रही होगी उसको लिस्ट आउट करते हैं। जातक्स ये जो लॉन्ग स्टैंडिंग राइवलरी रही पर्टिकुलरली काशी और कोशाला के किंगडम के बीच में, इसको भी डिस्क्राइब करते हैं। काशी की कई बार कंफ्लिक्ट्स हुई, कोशाला के साथ तो लगातार कंफ्लिक्ट्स बनी रही, लेकिन अंगा और मगधा के साथ भी बीच-बीच में कई बार वॉरफेयर होते रहे। इनफैक्ट एक टाइम ऐसा आया कि Kashi was one of the most powerful states of North India, लेकिन इवेंचुअली कोशालाज ने काशी को हराकर अपने किंगडम में काशी को ऑब्जर्व कर लिया। जो पावरफुल किंगडम है कोशाला का, ये बेसिकली बाउंड डाउन होता है सदनीरा गंडक जो कि ईस्ट में है और गोमती जो कि वेस्ट में है, उसके अलावा सर्पिका या सन्यदिका जो कि साउथ में है और नेपाल हिल्स नॉर्थ में है। कोसाला किंगडम की अगर हम बात कर लें तो जो सरयू रिवर है ये इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर देती है, north part and southern part. Shravasti जो कि मॉडर्न डे शाहिद माहित आप कह सकते हैं, जो कि नॉर्थ कोशाला की कैपिटल हुआ करती थी, और साउथ कोशाला की कैपिटल हुआ करती थी कुशावटी।
साकेत और अयोध्या ये दो इंपॉर्टेंट बेसिकली टाउन्स हो गए बाद में कोशाला किंगडम से रिलेटेड। उसके अलावा और भी कई टाउन्स जैसे कितागिरी, उकथा, सेतव्या भी कोशाला किंगडम से रिलेटेड दिखाई देते हैं। कोशाला सक्सेसफुल हुआ काशी को कॉन्कर करने में और एक टाइम पे इसकी पावर जो साक्यास थे कपिल वस्तु तक, वहां तक एक्सटेंड हुआ करती थी। इसके अलावा जो कलमास थे केसापुटा के और उसके अलावा आसपास के जो स्टेट्स थे वहां पर भी कोशाला किंगडम का बेसिकली परचम लहराया करता था। प्रसन्नजीत या पसेनादी जो किंग ऑफ कोशाला थे उनको बुद्धा का कंटेम्प्रेरी कहा जाता है, मतलब लॉर्ड बुद्धा के टाइम पे एग्जिस्ट करते थे। और पाली टेक्स्ट में कोशाला के किंग प्रसन्नजीत या पसेनादी का बहुत बार हमको मेंशन देखने को मिलता है। कोशाला का किंगडम और मगधा का किंगडम दोनों ही बेसिकली मैट्रिमोनियल टाइज अलायंसेस के साथ हमेशा से जुड़े रहे। और इनफैक्ट प्रसन्नजीत और मगधा के किंग बिंबिसारा, इन दोनों में हमेशा से कॉर्डियल रिलेशनशिप रहे। लेकिन जब बिंबिसार की डेथ हो गई तो उसके बाद कोसाला और मगधा में कई बार बिटर वॉर्स भी हुए दोस्तों। कोशाला के बाद जो अगला इंपॉर्टेंट महाजनपद है वो है अंगा। और अंगा प्रेजेंट डे भागलपुर या मुंगेर डिस्ट्रिक्ट है बिहार, उसको कॉरेस्पॉन्ड करता है। नॉर्थ में गंगा रिवर से बॉर्डर्ड है और जो चंपा रिवर है वो बेसिकली इसकी बाउंड्री को सेपरेट करती है मगधा, जो कि एक डिफरेंट महाजनपद हुआ करता था वेस्ट में। अंगा के कैपिटल चंपा, जिसको एक बार मालिनी के रूप में भी माना जाता था, it was considered as one of the greatest cities of the sixth century BC. जो चंपा कैपिटल हुआ करती थी अंगा की, ये बेसिकली लोकेटेड है जो कॉन्फ्लुएंस है रिवर गंगा और चंपा रिवर का, जिसको आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं आज जो चंपा नगर है या चंपापुरा एक गांव है भागलपुर बिहार के पास में दोस्तों। चंपा अंगा की कैपिटल होने के साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट कमर्शियल सेंटर भी रहा और डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड रूट्स के लिए एक नोडल पॉइंट या डिफरेंट डिफरेंट मर्चेंट्स के लिए जो अलग अलग जगह से अलग अलग बाकी बेसिकली कंट्रीज से या सब कॉन्टिनेंट से सेल करके आते थे, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नोडल पॉइंट रहा। और खासतौर से स्वर्ण भूमि जो कि प्रोबेबली साउथ ईस्ट एशिया को रेफर किया जाता है, वहां से जब मर्चेंट सेल करके आते थे तो चंपा एक इंपॉर्टेंट उनके लिए ट्रांजिट पॉइंट के रूप में एक्ट करता रहा। अंगा के बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट महाजनपद है, जिसका नाम आपने बहुत सुना होगा, जिसके बारे में हम और भी डिस्कस करेंगे, वो है मगध।
और मगध की अगर हम बात कर लें तो ये बेसिकली कवर करता है आज का modern day Patna and Gaya districts of Bihar. अगर हम देखें तो नॉर्थ में, वेस्ट में, ईस्ट में, नॉर्थ में रिवर गंगा और वेस्ट में रिवर सोन और ईस्ट में रिवर चंपा द्वारा ये बाउंडेड है। साउथ में जो विंध्यन माउंटेन्स हैं वो इसको गार्ड करते हैं। मगधा की जो कैपिटल रही शुरुआत में गिरिवराजा या राजगृहिया जिसको कहा जाता है, जो कि आज मॉडर्न डे राजगीर है, उसको माना जाता है। जो हमारे पुराण्स हैं ये अलग-अलग मगधन किंग्स जो आए गए, किसके बाद किसकी डेथ हुई, किसने किसको सक्सीड किया, क्या वॉरफेयर्स हुए, उसके बारे में बहुत इंफॉर्मेशन देते हैं। और पुराण्स में सबसे पहले इंफॉर्मेशन मिलती है हमें मगधन किंग बृहद्रथ के बारे में। और ऐसा लगता है कि ये जो डायनेस्टी थी बृहद्रथ की, इसका एंड हुआ सिक्स सेंचुरी बीसी में, और उसके बाद राइज हुआ मगधन किंगडम में हरियंका डायनेस्टी का, जिसने इस पूरे मगधन एम्पायर को, महाजनपद को, बाकी जितने भी महाजनपद थे उनसे सबसे ज्यादा पावरफुल बनाने में मेजर कंट्रीब्यूशन दिया। तो इस वजह से जब सारे 16 महाजनपद का डिस्कशन हो जाएगा, फिर हम एक सेपरेट डिस्कशन करेंगे कि मगधा ने कैसे बाकी सारे जो 15 महाजनपद या स्मॉलर बेसिकली जनपद रहे होंगे उनको कॉन्कर किया या उनको ओवरवेलम किया और सबसे पावरफुल महाजनपद के रूप में कैसे इमर्ज होके आए। मगधा के बाद होगी बात वज्जी या वृजी, जो कि ईस्टर्न इंडिया में बेसिकली लोकेटेड है, नॉर्थ ऑफ गंगा है और नॉर्थ ऑफ गंगा से नेपाल हिल्स तक एक्सटेंड करता है। ज्यादातर हिस्टोरियन, जो बहुत इंटरेस्टिंग बात है वज्जी या वृजी के बारे में कि अभी तक हमने जो देखे वो किंगडम्स मोनार्कियल टाइप किंगडम थे कि एक राजा था, राजा का एक बेटा था, बेटे के बाद फिर बेटा राजा बन गया। लेकिन वज्जी वृजी एक्चुअली मोनार्कियल की बजाय ऐसा लगता था कि कन्फेडरेसी थी 8 या 9 डिफरेंट क्लैंस की। और इसका रेफरेंस बेसिकली हमें मिलता है बुद्ध घोष की सुमंगला विलासिनी, और उसमें लिखा है कि वज्जीज के जो अठ कुलिकास थे वो लीगल ट्राइब्यूनल्स थे वैशाली महाजनपद के। लेकिन जो आठ कुलिकास थे, जिनको आप 8 क्लैंस मान सकते हैं या 9 क्लैंस मान सकते हैं, कई हिस्टोरियंस का यह भी डिस्प्यूट है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि अलग-अलग क्लैंस होने के बजाय ये सिर्फ एक ही कन्फेडरेसी के कुछ इंपॉर्टेंट मेंबर्स हुआ करते होंगे। सो, अगर हम माने कि इसमें 8 या 9 डिफरेंट क्लैंस थे जो रूल करते थे वज्जी महाजनपद को और जो कि लीगल ट्राइब्यूनल्स थी वैशाली की, तो इसमें जो इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट मेंबर्स थे वो ऑफकोर्स Vajjis, clan Licchavis, clan Videhas, Nayas and Janatrikas.
उसके अलावा कई सारे और अफिलिएटेड क्लैंस भी हुआ करते थे, जैसे उग्रास, भोगास, कौरवास या एकवकास। जो वैशाली महाजनपद है वो लिच्छवीज की कैपिटल, क्योंकि लिच्छवीज भी एक इंपॉर्टेंट क्लैन हुआ करते थे वज्जी महाजनपद के या इस कन्फेडरेसी के, तो वैशाली लिच्छवीज की कैपिटल भी हुआ करती थी और वज्जी जो कन्फेडरेसी ओवरऑल है उसकी भी कैपिटल को वैशाली ही माना जाता था। और वैशाली को आप किसके साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं? मॉडर्न डे जो बसरा है नॉर्थ बिहार में, उसके साथ। तो सबको क्लियर है कि वज्जी बाकी से डिफरेंट कैसे है। एट और नाइन डिफरेंट क्लैंस की कन्फेडरेसी है, जिसमें चार सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट क्लैंस आप कह सकते हैं वज्जीज, लिच्छवीज, विदेहास, नयास, जनात्रिकास। और वैशाली कैपिटल रही लिच्छवीज की और वैशाली ही बेसिकली कैपिटल रही ओवरऑल वज्जी कन्फेडरेसीज की। जो लिच्छवीज हैं ये हमें बुद्धिस्ट टेक्स्ट में कई बार मेंशन होते हुए दिखाई देते हैं और ऐसा लगता है बुद्धिस्ट टेक्स्ट के हिसाब से कि लिच्छवीज के काफी अच्छे टर्म्स रहे, चाहे वो कोशाला हो या मालाज हो, लेकिन मगध के साथ लिच्छवीज की हमेशा लड़ाई होती रही। इनफैक्ट जैना जो ट्रेडिशन है वो ये तक कहते हैं कि नाइन लिच्छवीज ने बेसिकली एक लीग बनाई नाइन मलास के साथ और उन्होंने अठारह जो क्रैन लॉर्ड्स हैं काशी और कोशाला, उनके साथ वॉर को अंजाम दिया। जो विधेयाज हैं इनकी कैपिटल है मिथिला, जो कि मॉडर्न जनकपुर है नेपाल में, उसके साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जो जंत्रिकाज है, मतलब स्मॉलर जो क्लैंस हैं वृज्जी या, या फिर बेसिकली वज्जी से लेके, वो बेस्ड हैं कुंदनपुरा, कोलागा, जो कि वैशाली महावीरा एक्चुअली बिलोंग करते थे। किस क्लैन से? महावीरा बिलोंग करते थे जनात्रिकास क्लैन से, सबब ऑफ वैशाली। जो वज्जी कन्फेडरेसी है, ऐसा लगता है कि इसका जो मेन लीडर थे वो लीड किया जाता था चेतका, जो कि त्रिशाला, जो कि महावीर की मदर थी, उनके बेसिकली ब्रदर थे और चेलना के फादर थे। और चेलना किसकी वाइफ थी? मगधन किंग बिंबिसारा की। एक बार फिर से हो जाए फॉर क्लैरिटी ऑफ थॉट कि जनात्रिकास जो थे, जो बेसिकली क्लैन था, लॉर्ड महावीरा उस क्लैन को बिलोंग करते थे। और जो टोटल वज्जी कन्फेडरेसी थी, जो एट और डिफरेंट नाइन क्लैंस के थ्रू ओलिगार्किक रूप में रूल की जाती थी, उसके जो मेन लीडर थे वो थे चेतका। और चेतक एक्चुअली जो लॉर्ड महावीरा थी, इनकी जो मदर थी उसके भाई थे। लॉर्ड महावीरा की मदर कौन थी? त्रिशाला। त्रिशाला के ब्रदर कौन थे? चेतक। चेतक कौन थे? चेतक वज्जी कन्फेडरेसी के मेन लीडर थे। चेतक लॉर्ड महावीरा की मदर त्रिशाला के ब्रदर होने के साथ साथ जो चेलेना है उनके फादर भी थे, और चेलेना मगधन किंग बिंबिसारा की एक्चुअली वाइफ हुआ करती थी। तो अल्टीमेटली क्लियरली आप देखते हैं कि मैट्रिमोनियल अलायंसेस उस वक्त की सोसाइटी में, पॉलिटी में या कॉन्क्वेस्ट में, वॉर अलायंसेस में हमेशा से एक मेजर रोल प्ले करती आई हैं। इसके बाद जो अगला नेक्स्ट प्रिंसिपैलिटी है वज्जीज के बेसिकली वेस्ट में जो लोकेटेड है वो है मला। और दो पॉलिटिकल सेंटर्स हैं मला के, कुशीनारा एंड पावा। कुशीनारा को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं काशिया, जो कि स्मॉलर गंडक पर सिचुएटेड है, रफली गोरखपुर से 77 किलोमीटर दूर। उसके अलावा जो पावा है उसको आप पडाराउना विलेज, जो कि कासिया से रफली 26 किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट में लोकेटेड है, उसके साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जो मलाज हैं, ऐसा लगता है शुरुआत में शायद मुनार की रही होगी, और वज्जीज और मलाज ऐसा लगता है शुरुआत में आपस में एक दूसरे के साथ अलायंस भी रहा होगा, लेकिन बाद में पॉलिटिकल एम्बिशंस की वजह से हो सकता है दोनों में कॉन्फ्लिक्ट्स स्टार्ट हो गई हों। अब जो नेक्स्ट हमारा महाजनपद है वो है Chedi kingdom. Chedi kingdom eastern part, अगर आप बुंदेलखंड का देख लें सेंट्रल इंडिया में, उसके ईस्टर्न पार्ट में लोकेटेड है। इसकी जो कैपिटल है वो है सोतीवती नगरा, जिसको आज के आप या सुक्तिमती या सुक्ति शव्या जो महाभारत में बेसिकली मेंशन्ड है उसके साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट महाजनपद देखें तो वो है वत्सा या वंशा, जो कि गंगा रिवर के साउथ में है, और उस वक्त से लेके आज तक इनकी जो फाइन कॉटन टेक्सटाइल्स हैं उनके लिए बहुत जाना जाता है। इनकी कैपिटल कहां होगी? कौशाम्बी, जो कि किसके साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं आप? कोसम विलेज है जो यमुना के राइट बैंक पे लोकेटेड है। इनफैक्ट बहुत सारे लेजेंडरी काउंट्स अगर आप देखें तो जो वत्सा के उड्डयन हैं और अवंती के प्रद्युत हैं, इन दोनों के बारे में कई सारे हमको लेजेंडरी अकाउंट्स दिखाई देते हैं। इनफैक्ट ओडियन का एक लव अफेयर और उसके बाद मैरिज प्रद्युत जो कि अवंती के किंग थे उनकी बेटी के साथ भी हमको लेजेंडरी रिकाउंट्स में मेंशन होती हुई दिखाई देती है।
ओडियन जो रहे वत्सा या वंशा के बेसिकली रूलर, इन्होंने कई सारी मैट्रिमोनियल अलायंसेस की जो रूलिंग फैमिलीज रही, चाहे वो आप अंगा की देख लें, चाहे आप मगधा एम्पायर या महाजनपद की आप देख लें। और ओडियन इनफैक्ट जो रोमांटिक हीरो, जो तीन इंपॉर्टेंट संस्कृत ड्रामाज हैं बाद में जो लिखे गए, जैसे स्वप्न वसवदत्ता किसने लिखा? भाषा ने। रत्नावली, उसके बाद प्रियदर्शिका, ये दोनों किसने लिखे? हर्षा ने। इनमें जो रोमांटिक हीरो जो डिपिक्ट किया गया है, ऐसा मानना है शायद किंग ओडियन ही उसमें रिफ्लेक्ट होता है। दोस्तों, जो बुद्धिस्ट ट्रेडिशन है इसके हिसाब से कुरु किंगडम को रूल किया जाता था युधिथला गोता, मतलब फैमिली ऑफ युधिष्ठिरा, और इनकी कैपिटल कहां थी? इंदापट्टा, मतलब इंद्रप्रस्थ। और बुद्धा के टाइम पे कुरु एक माइनर स्टेट हुआ करता था जो उस वक्त जनरली चीफ्स द्वारा रूल किया जाता था, जिनका नाम था कौरव्या। जो जैन उत्तराध्यान सूत्रा है उसमें कुरु किंग जिसका नाम है इशुकारा, उसके बारे में काफी मेंशन दिखाई देता है कि वो इशुकारा टाउन से रूल करते थे इस कुरु महाजनपद, कुरु किंगडम को। जो कुरूज हैं इन्होंने कई सारे मैट्रिमोनियल अलायंसेस, चाहे वो यादवास के साथ हों, भोजास के साथ हों, पांचाल्स के साथ हों, स्टैब्लिश किए। और लॉर्ड बुद्धा के टाइम तक कुरूज एक्चुअली एक मोनार्की के रूप में स्टैब्लिश थे, लेकिन ऐसा लगता है बाद में कुरूज भी मोनार्की से ग्रेजुएट होके एक संघा के रूप में स्टैब्लिश अपने आप को कर चुके थे। उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट महाजनपद है वो है पांचाल, और पांचाल इंक्लूड करता है हमारा पूरा रोहिलखंड एरिया, उसके अलावा सेंट्रल दोआब रीजन है, और एक्चुअली रिवर गंगा पांचाल महाजनपद को दो पार्ट्स में डिवाइड करती है। जो उत्तर पांचाल है, नॉर्थ पांचाल है, उसकी कैपिटल है अहिछत्रा, जिसको आप मॉडर्न जो रामनगर है बरेली डिस्ट्रिक्ट ऑफ यूपी उसके साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और जो सदर्न पार्ट है पांचाल महाजनपद का, रिवर गंगा क्योंकि इसको स्लाइस कर देती है दो पार्ट्स में, वो है दक्षिण पांचाल और उसकी कैपिटल है कंपिल्या, जिसको आप कर सकते हैं कंपिल जो फर्रुखाबाद डिस्ट्रिक्ट है यूपी का, उसके साथ आइडेंटिफाई। जो फेमस सिटी है जिसको कहा जाता है कन्याकुब्ज या कन्नौज, ये एक्चुअली पांचाल किंगडम में लोकेटेड है और बहुत सारे एंशिएंट टेक्स्ट मेंशन करते हैं एक इंपॉर्टेंट किंग चुलानी ब्रह्मदत्ता। और अर्थशास्त्र के अगर आप टेस्टिमनी देख लें तो पंचालों ने पहले तो मोनार्की और मोनार्की के बाद फिर एक ऑलिगार्किक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में अपने आप को कन्वर्ट कर लिया। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट महाजनपद जो एक्चुअली मेरे होम डिस्ट्रिक्ट से भी रिलेटेड है वो है मत्स्या। मत्स्या बेसिकली जो जयपुर एरिया है राजस्थान का, जो कि अलवर जो मेरा होम टाउन है, वहां साथ में भरतपुर तक बेसिकली एक्सटेंड करता रहा। इसकी कैपिटल रही विराटनगर, और विराटनगर अलवर में पड़ता है। वहां की कुल्फी बहुत फेमस है जिसको बैराट भी कहा जाता है। वहां पर मत्स्य महाजनपद की कैपिटल रही। जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं ये मत्स्यास को एसोसिएट करते हैं शुरा सेनास के साथ। जो सुरा सेनास थे उनकी कैपिटल कहां रही? मथुरा, जो उस वक्त क्या कही जाती थी? मदुरा। किस रिवर पर लोकेटेड है? रिवर यमुना। तो जाहिर सी बात है मथुरा, अलवर, भरतपुर, जयपुर एक सीक्वेंस में है, तो कहीं ना कहीं मत्स्य महाजनपद या सूर्य सेनास का कहीं ना कहीं एक अलायंस, एक रिलेशनशिप रहा करता होगा। बुद्धिस्ट ट्रेडिशन के हिसाब से जो अवंती पुत्रा है, जो कि किंग ऑफ सुरासेनास माना जाता है, वो लॉर्ड बुद्धा के एक इंपॉर्टेंट डिसाइपल्स रहे। जो किंग का नाम है, अगर आप देखें अवंती पुत्रा मतलब सन ऑफ अवंती, मतलब अवंती के पुत्र, ये बेसिकली सजेस्ट करते हैं कि किस तरीके से शूरासेन और अवंती के बीच में मैट्रिमोनियल अलायंसेस उस वक्त एग्जिस्ट करती होंगी। महाभारत आप देख लें, पुराण देख लें, जो रूलर्स हैं मथुरा के, उनके रूलर्स को रेफर करते हैं यदुज या यादवास, जिसमें वृष्णीज भी एक्चुअली इंक्लूडेड हैं। कुछ इंपॉर्टेंट टेक्स्ट जैसे अष्टाध्यायी, किसने लिखी? पनिनी ने। क्या है? Important rules of grammar of Sanskrit. Ashtadhyayi, उसके बाद मार्कंडेय पुराण, उसके बाद बृहत संहिता, उसके अलावा ग्रीक अकाउंट्स जो हैं वो सजेस्ट करते हैं अशाका या अश्माका या अश्वाका किंगडम, जो बेसिकली सिचुएटेड है नॉर्थ वेस्ट में। लेकिन कहानी में ट्विस्ट, जो Asaka Buddhist text basically mention करते हैं वो क्लियरली आइडेंटिफाई करते हैं कि ये नॉर्थ वेस्ट में नहीं है, ये गोदावरी रिवर पर सिचुएटेड है। और इसकी कैपिटल कहां पर है? पोटाना, पोदाना या पोटली, जिसको मॉडर्न बोधन के साथ आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और जो रिवर गोदावरी है ये बेसिकली इस अशाका महाजनपद किंगडम को सेपरेट करती है अपने नेबरिंग किंगडम्स के साथ, जैसे कि मुलाका हो या अलाका हो। जो जातक स्टोरीज हैं वो सजेस्ट करती हैं कि जो ये अशाका का किंगडम रहा, महाजनपद रहा, ये हो सकता है किसी पीरियड में काशी का जो किंगडम हो, वाराणसी का जो किंगडम हो, उसके इन्फ्लुएंस में आया हो। इनफैक्ट आज भी आप वाराणसी में आएंगे तो तेलुगु स्पीकिंग पॉपुलेशन का लार्ज नंबर आपको वाराणसी में बसा हुआ मिलेगा। तो बहुत लोग वहां सोच रहे हैं, इनफैक्ट मेरी खुद की क्यूरियोसिटी है कि अगर आप देखें तो आंध्रा या तेलुगु स्पीकिंग पॉपुलेशन ज्योग्राफिकली डिस्टेंस वाइज इतनी दूर है, तो बनारस, वाराणसी, काशी में ये लोग इतने लार्ज नंबर्स में कैसे आके सेटल हुए होंगे। जहां तक स्टोरीज कहती हैं कि एक जमाने में हो सकता है काशी के इन्फ्लुएंस में ये महाजनपद रहा हो, और ये जो महाजनपद रहा जिसका नाम है अशाका, इसने अपनी बहुत इंपॉर्टेंट मिलिट्री, मिलिट्री जो विक्ट्री रही, जो कलिंगा है महाजनपद या किंगडम ईस्ट इंडिया में, उसके लिए भी इसको जाना जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट महाजनपद है वो है अवंती, और अवंती कहां सिचुएटेड है? मालवा रीजन। और ये डिवाइड हो जाता है नॉर्थ और साउथ पार्ट में because by whom? Vindhyan range, the mighty Vindhyan range. और इसके दो इंपॉर्टेंट टाउन्स, महिष्मती जिसको मॉडर्न महेश्वर के साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं, और उज्जैनी जिसको मॉडर्न उज्जैन के साथ आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जो एक्चुअली एंशिएंट टेक्स्ट में भी कैपिटल के रूप में मेंशन्ड है। ये दोनों सिटीज इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहे ट्रेड रूट्स के भी, जो कि नॉर्थ इंडिया को डेक्कन या साउथ इंडिया के साथ कनेक्ट करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते रहे हैं। साथ ही साथ ये दोनों सिटीज, चाहे महिष्मती हो या उज्जैनी उज्जैन हो, ये वेस्टर्न कोस्ट पे जो पोर्ट्स हुआ करते थे उनके साथ सेंट्रल इंडिया मालवा रीजन को कनेक्ट करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते रहे हैं। अवंती के जो फेमस किंग रहे हैं प्रद्योता, ये बहुत फेमस रहे और उनके टाइम पे कई बार कंफ्लिक्ट हुई अवंती की वत्सा किंगडम के साथ, मगध के साथ, कुसाला के साथ। उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट महाजनपद है वो है गंधारा। गंधारा आज का मॉडर्न डे आप पेशावर और रावलपिंडी देख लें आप पाकिस्तान के, साथ ही साथ हमारी कश्मीर वैली देख लें, तो रफली इसके साथ एंशिएंट गंधारा महाजनपद किंगडम को एसोसिएट किया जा सकता है। कैपिटल कहां रही होगी? बहुत फेमस नाम तक्षशिला। और तक्षशिला कैपिटल के साथ साथ एक मेजर सेंटर रहा किसका? कॉमर्स का, ट्रेड का, लर्निंग का। जो किंग पुकुशती थे या जिसको पुष्कर भी कहा जाता है, उन्होंने गंधारा पे बेसिकली रूल किया रफली मिड सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में। और गंधारा के मगधा के साथ कैसे रिलेशनशिप रहे होंगे? लड़ाई या cordial? Cordial relationship. In fact Magadha के साथ कॉर्डियल रिलेशनशिप, लेकिन अवंती के साथ गंधारा की लगातार लड़ाई चलती रही। जो बेहुस्तान इंस्क्रिप्शन है आकेमेनिड एम्परर डेरियस का, उसमें लिखा गया है कि इवेंचुअली गंधारा को पर्शियंस ने बाद में कॉन्कर करके अपने किंगडम में मिला लिया during later part of the six century BC.
जो एंशिएंट टेक्स्ट हैं, इंस्क्रिप्शंस हैं, वो जो किंगडम है कंबोज का, उसको एसोसिएट करते हैं गंधारा के साथ। कंबोज का मतलब है जो राजौरी है, हजारा डिस्ट्रिक्ट है, north west frontier province of Pakistan, उसके आसपास का एरिया। और ऐसा लगता है शायद एक्सटेंड करता होगा कफरिस्तान बेसिकली तक। कंबोज एक मोनार्की रहा सिक्स सेंचुरी बीसी का, लेकिन अर्थशास्त्र इसको एक संघा के रूप में बेसिकली मेंशन करता है। तो दोस्तों ये रहे हमारे वो 16 शक्तिशाली, 16 शक्तिशाली या पावरफुल महाजनपद स्टेट्स। अब डिस्कशन हो जाए कि तक्षशिला की डिस्कवरी कैसे हुई, और उसके बाद हम फिर बात करेंगे कि जब हमारा डिस्कशन हो गया कि ये 600 बीसी से 300 बीसी का पीरियड इतना इंपॉर्टेंट क्यों है हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से, उसका कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं, चाहे पाली कैनन हो, जैन टेक्स्ट हो, पुराण्स हो, उसके अलावा आर्कियोलॉजिकल एविडेंस हो या Greek and Roman basically text हो, सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन हो। उसके बाद हमने बात की कि उस वक्त 16 कौन से महाजनपद एग्जिस्ट करते थे, कहां बेसिकली लोकेटेड थे, कैसे रिलेशनशिप थे, कौन इंपॉर्टेंट रूलर्स थे, क्या उनके बारे में बेसिकली फेमस था उस वक्त, कौन से इंपॉर्टेंट सिटीज थे। तो अब तक्षशिला, जिसको आज भी रेफर किया जाता है, उस वक्त की जो बहुत सारी मेजर सिटीज थी जो एंशिएंट इंडियन टेक्स्ट में मेंशन्ड है, नाइनटीन सेंचुरी में बेसिकली डिस्कवर हुई। और किसका मेजर कंट्रीब्यूशन होगा इसकी डिस्कवरी में? अलेक्जेंडर कनिंघम, जिसके बारे में हमने अपने शुरुआती लेक्चरों में बात की, जो एक्चुअली एक आर्कियोलॉजिस्ट थे and he became the first director general of the Archaeological Survey of India in which year? 1871। Cunningham ने बाकी लोगों की तरह बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो हमारी एंशिएंट इंडियन सिटीज हैं उसको पीस किया। उसके अलावा इंफॉर्मेशन जो क्लासिकल ग्रीको रोमन अकाउंट से, साथ ही साथ चाइनीज जो पिलग्रिम्स रहे जुनजुआंग और फाहीन, उनके ट्रैवल लॉग्स इंफॉर्मेशन को ग्लीन किया, निकाला। और उसके बाद उन्होंने बहुत सारे फील्ड सर्वेस किए, फील्ड विजिट्स किए, और ये इंपॉर्टेंट सिटीज की डिस्कवरी में उनका मेजर कंट्रीब्यूशन रहा। तक्षशिला, संगाला, श्रुगना, अच्युतारा, बैराट, संकिशा, श्रावस्ती, कौशाम्बी, पद्मावती, वैशाली, नालंदा एंड ऑर्नोज। इनिशियली अलेक्जेंडर कनिंघम को लगा कि जो एंशिएंट तक्षशिला है वो एक्चुअली मणिकाला से आइडेंटिफाई आप कर सकते हैं, लेकिन बाद में 1863, 64 में उनके जो एक्सप्लोरेशन रहे शाह ढेरी, तब वो कन्विंस हो गए कि एक्चुअली शाह डेरी को आप या मॉडर्न डे शाह डेरी को आप एंशिएंट तक्षशिला के साथ आइडेंटिफाई कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जब महाजनपदास की बात हुई तो हमने उस वक्त एक डिस्कशन किया कि जो महाजनपदास रहे 16, उसमें दो टाइप का पॉलिटिकल सिस्टम, दो टाइप के स्टेट सिस्टम एग्जिस्ट करते थे। एक तो मोनार्कियल सिस्टम, जिसके बारे में हम काफी डिटेल में बात कर चुके हैं, लेकिन दूसरा जो सिस्टम रहा, जिसको गनास कहा जाता है, संघास कहा जाता है, वो एक्चुअली क्या रहा होगा। मोनार्की को समझना आसान है, राजा बना, उसकी डेथ के बाद उसका बेटा राजा बना, उसके बाद उसका बेटा राजा बना, सक्सेसर राजा बना, तो उसमें बहुत ज्यादा टेक्निकलिटी नहीं है। लेकिन मुझे लगता है कि जो दूसरे टाइप का पॉलिटिकल सिस्टम एग्जिस्ट करता होगा, और जैसा हमने कहा कि अगर आप गनाज या संघास को लिटरली ट्रांसलेट करेंगे तो रिपब्लिक में ट्रांसलेट होता है, और रिपब्लिक का मतलब है कि हेड ऑफ द स्टेट या रूलिंग क्लास को आप डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं, वो शायद पॉसिबल नहीं होगा। तो एक्चुअली क्या रहा होगा ये गनाज या संघास का उस वक्त का पॉलिटिकल स्टेट सिस्टम। तो आइए शुरू करते हैं अब हमारा next part of the lecture on Ganas and Sanghas. अगर आप एंशिएंट इंडियन टेक्स्ट की बात देखें तो एक्चुअली क्लियरली वो डिफरेंशिएट कर पाते हैं कि किस तरीके से अलग-अलग टाइप का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर बेसिकली फंक्शन कर रहा होगा उस वक्त राज्यों, जिसको आप मोनार्की कह सकते हैं, और गनाज या सभास के बीच में। जैसे दो इंपॉर्टेंट महाजनपद, और एक के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं, वज्जी या वृज्जी, ये दोनों संघास थे। बुद्धिस्ट टेक्स्ट के हिसाब से और भी कई सारे संघास को मेंशन किया गया है, जैसे जो साक्यास थे कपिल वस्तु के, या कोलियास थे देवधारा के, या फिर रामग्रामा के, या बुलीस थे अलकप्पा के, कलमास थे किस्पिटा के, मोरियास थे पीपल विना के, या भग्गास थे, और जिनकी कैपिटल बेसिकली थी सुमसुरा हिल। यह भी एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज है कि ज्यादातर जो ये गना थे, इनका पॉलिटिकल सिस्टम के अलावा इनकी जो लोकेशन हुआ करती थी, ये एक्चुअली जो हिमालयन फुट हिल्स हैं ईस्टर्न इंडिया में, उनके आसपास ही हुआ करती थी। तो कहीं क्या ज्योग्राफिकल लोकेशन ने इस कल्चरल पॉलिटिकल ट्रेडिशन को स्प्रेड आउट करने में, इंटैक्ट रखने में तो रोल प्ले नहीं किया है। और जो बड़े किंगडम्स थे या मोनार्कीज थी, वो ज्यादातर गंगा वैली में सिचुएटेड थी, हिमालय के फुटहिल से दूर। जो गनास थे ये बेसिकली इनमें ज्यादातर ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशन के एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं कंपेयर टू मोनार्कीज। कई में ज्यादा कॉम्प्लेक्स पॉलिटिकल सिस्टम भी देखने को मिल सकती हैं compare to older tribal formations, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें और मोनार्की से किंगडम से राज्य से इनको कंपेयर करें तो फिर भी इनका जो पॉलिटिकल सिस्टम रहा है वो ट्राइबल कल्चर के नजदीक ज्यादा दिखाई देता है। जैसे जो कुरूस थे, एक जमाने में मोनार्की हुआ करते थे, लेकिन बाद में वो गना या संघ में बेसिकली कन्वर्ट हो गए। इसी तरीके से विदेहास पहले ओरिजिनली मोनार्की थे और सिक्स सेंचुरी बीसी में आकर वो एक गण या सभा बन गए।
दो टाइप के गनाज हुआ करते थे। पहला टाइप कि उस पर्टिकुलर जनपद, महाजनपद या किंगडम पे एक पर्टिकुलर क्लैन का ही रूल हो या उस क्लैन के एक पर्टिकुलर सेक्शन का रूल हो, जैसे कि जो साक्यास थे या कोलियास थे। और दूसरे टाइप के जो गनाज होते थे वो एक कन्फेडरेशन होते थे कई सारे डिफरेंट क्लैंस के। हो सकता है clan A, clan B, clan C, clan D अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव कुछ भेजें और वो सब मिलके एक गना और संघा को चलाएं, रूल करें। जैसे कि वज्जीज, वज्जीज में कितने क्लैंस थे? रफली 8 या 9। जैसे कि यादवाज, जो कन्फेडरेसीज हैं ये क्लियरली हमें सजेस्ट करती हैं self conscious political identity among the Ganas. जैसे जो साक्यास थे जो क्लेम करते थे कि वो बेसिकली बिलोंग करते हैं इक्ष्वाकु फैमिली और सोलर डायनेस्टी से। उनकी जो प्रिंसिपैलिटी थी ईस्ट में अगर आप देखें तो रोहिणी रिवर, और अगर आप वेस्ट में अगर आप देख लेंगे तो राप्ती, और साउथ में अगर आप देख लेंगे तो Himalayan river to the north. इसके अलावा इनकी जो कैपिटल है साक्यास की, कपिल वस्तु, उसकी एग्जैक्ट लोकेशन क्या है मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में, इसकी डिबेट आज भी बनी हुई है। कई स्कॉलर्स कहते हैं कि ये तिलारकोट के आसपास है और कई बेसिकली स्कॉलर्स कहते हैं कि पिपरावा गनवरिया के पास होने के इसके ज्यादा चांसेस हैं। काफी डिटेल्स साक्यास के बारे में हमको इसलिए भी मिलती हैं क्योंकि जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं काफी इंफॉर्मेशन कंटेन करते हैं when it comes to Sakyas. और ऐसा क्यों हुआ होगा? लॉर्ड बुद्धा किस क्लैन को बिलोंग करते थे? साक्यास। साक्यास बाकी जो रॉयल हाउस ऑफ कुसाला है उसके साथ भी मैरिज अलायंसेस के साथ कनेक्टेड थे। और बुद्धिस्ट टेक्स्ट क्लियरली मेंशन करते हैं कि साक्या असेंबली कई बार मिला करती थी एक साल में इंपॉर्टेंट बिजनेस, जैसे कि किसके साथ अलायंस को फॉर्ज किया जाए, किसके साथ वॉर किया जाए, किसके साथ पीस कंक्लूड किया जाए, किसके साथ मैट्रिमोनियल अलायंसेस में इंक्लूड एंटर किया जाए। तो जब बात हो जाए साक्या असेंबली की तो क्लियरली इसका मतलब साक्याज का जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर फॉर्म थी वो मोनार्कियल नहीं थी या किंगडम टाइप नहीं थी, बल्कि एक्चुअली गनास या संघास टाइप ज्यादा थी। इसी तरीके से अगर आप कोलियाज देख लें, रामाग्राम की प्रिंसिपैलिटी अगर आप देख लें जो कि साक्यास के ईस्ट में लाई करते हैं, और रोहिणी रिवर साक्यास और कोलियास के बीच में एक बाउंड्री की तरह एक्ट करती है। और कई टेक्स्ट एविडेंस, लिटरेरी एविडेंस ये भी सजेस्ट करते हैं कि साक्यास और कोलियास के बीच में किसी ना किसी तरह का रिलेशन या अलायंसेस रही होंगी। इसी तरीके से अगर आप भग्गास देख लें जो कि विंध्यन रीजन में लोकेटेड हैं, यमुना और सोन रिवर के बीच में, ऐसा लगता है कि ये शायद सबॉर्डिनेट रहे होंगे वत्सास को, लेकिन बाकी गणों के बारे में बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन हमको लिटरेरी सोर्सेस से नहीं दिखाई देती है।
एक यह भी इंटरेस्टिंग फैक्ट है, पर्टिकुलरली कोलोनियल टाइम्स में जब western scholars like Max Muller etcetera, उन्होंने इंडियन टेक्स्ट को कन्वर्ट करना शुरू किया इंग्लिश और बाकी यूरोपियन लैंग्वेजेस में, और उनका सोल पर्पस यही था कि किस तरीके से हम इंग्लिश ट्रांसलेशन के दौरान इंडिया के कल्चर को कुछ ऐसा डेपिक्ट करें कि इंडिया ने कभी भी अपने आप को सेल्फ रूल के लिए प्रिपेयर ही नहीं किया। इंडिया हमेशा से डेस्पोटिक रूल के बेसिकली अंडर ही रहा है। उसको काउंटर करने के लिए हमारे जो नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस थे, शुरुआत में हो सकता है कि गनाज या संघास के जो डेमोक्रेटिक फीचर्स थे कि वो कन्फेडरेसी से गवर्न किए जाते थे, उसको थोड़ा सा बढ़ा चढ़ाकर शायद बताया हो। जो वेस्टर्न स्कॉलर्स थे उनका जो डी मीनिंग इंटरप्रिटेशन था इंडियन Ancient History का, उसको काउंटर करने के लिए। लेकिन जो बाद की राइटिंग्स हुई, जैसे जेपी शर्मा इन 1968, उन्होंने डिस्पैशनेट अप्रोच लिया और एक्चुअली इन सिस्टम्स को सिर्फ political history, social history, economic history के तौर पर ही स्टडी करने की कोशिश की। लेकिन इस बात को सभी मानते हैं, चाहे हमारे नेशनलिस्ट हिस्टोरियंस हों, चाहे हमारे बाद के बेसिकली हिस्टोरियंस हों, कि गनाज और सभाज में जो कॉर्पोरेट एलिमेंट है, पूरी गवर्नेंस का, डिसीजन मेकिंग का, असेंबली टाइप सिस्टम है, वो क्लियरली मार्केट है कंपेयर टू द मोनार्कियल या राज्य सिस्टम। अब जो एंशिएंट इंडिया गनाज हैं, लेकिन अगर आप कहें कि ये एक्चुअली मॉडर्न डे डेमोक्रेसी या मॉडर्न डे रिपब्लिक्स की तरह थे, तो यह कहना बिल्कुल भी गलत होगा। लेकिन यह बात सही है कि इन गनाज और संघाज में जो पावर थी, एरिस्टोक्रेसी थी, वो हो सकता है कि कुछ गिनी चुनी जो क्षत्रिय फैमिली होती होंगी उनके हाथ में होती होगी। लेकिन मोनार्की की तरह इसमें हेरिडिटरी सिस्टम नहीं था कि पिता के बाद पुत्र, पुत्र के बाद पुत्र, पुत्र के बाद पुत्र, ऐसा सिस्टम नहीं था। इनफैक्ट ऐसा लगता है कि कोई चीफ इसका रहा होगा जिनको गणपति या गणज्येष्ठा या गण राजा या फिर संघ मुखिया भी कहा जाता होगा, और एक एरिस्टोक्रेटिक काउंसिल होगी जो एक्चुअली मीट करती होगी एक हॉल में जिसका नाम था संथागरा। जो इफेक्टिव एग्जीक्यूटिव पावर है, साथ ही साथ डे टू डे पॉलिटिकल जो मैनेजमेंट है वो एक छोटे ग्रुप के हाथ में रहा करता होगा। अगर आप एथेनियन डेमोक्रेसी भी देख लें, जो एक्चुअली इंडियन गनाज के साथ जिसको आप कंपेयर कर सकते हैं, तो जो पावर कॉन्सेंट्रेशन है वो सिर्फ कुछ गिने चुने लोगों के हाथ में ही होगी, मतलब जनरल मासेस उसको शायद डायरेक्टली इंफ्लुएंस ना कर पाए। तो जो पॉलिटिकल सिस्टम है गनाज का, ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट बाय असेंबली और by an oligarchy by this assembly के बीच में कहीं फ्लक्चुएट करती होगी। लिच्छवीज के बारे में भी लेटर टेक्स्ट काफी डिटेल में इंफॉर्मेशन हमको देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे एक पन्ना जातका क्लियरली हमको बताती है कि लिच्छवी जो कि कैपिटल थी वैशाली की, उसमें रफली 7707 बेसिकली किंग्स हुआ करते थे। इसके अलावा उपराजाज या सबऑर्डिनेट किंग्स हुआ करते थे, सेनापति, मिलिट्री कमांडर्स, और उसके बाद भंडा ग्रहिकाज या ट्रेजरर्स। जो प्रियम्बल है चालुकलिंगा जातका, उसमें भी 7707 रूलिंग फैमिलीज की बात हुई है और लिच्छवीज के बारे में कहा गया है कि महावस्तु में कि हो सकता है कि जो स्टेट्स हैं या उनके हैंड्स हैं वो रफली 84,000 और 1680 राजाज हुआ करते होंगे उस वक्त वैशाली में। ये नंबर्स मुझे लगता है कि आप लिटरली नहीं ले सकते, लेकिन कुल मिला के इन सोर्सेज से ये क्लियरली लगता है कि इन संघाज में, गनाज में, जिसमें लिच्छवीज हों, वृज्जीज हों, इनमें जो पॉलिटिकल सिस्टम होगा वो हो सकता है कुछ जो हेड्स होते होंगे क्षत्रिय फैमिलीज की, जो अपने आप को राजा कहते होंगे, उनके हाथ में होगा। सिस्टम हेरिडेटरी नहीं होगा। और ज्यादातर ये असेंबलीज या गनाज या संघाज साल में हो सकता है एक या दो बार मिलते हों, खासतौर से स्प्रिंग फेस्टिवल में। वहां पर वो जो इंपॉर्टेंट पब्लिक बिजनेसेस हों, उनका लीडर का इलेक्शन हो, कितने टेन्योर के लिए इलेक्शन हो, ये सारी चीजें ये कैरी आउट करते होंगे। जो उपराजाज हैं, ये हो सकता है कि जो राजाज हो, मतलब क्षत्रिय फैमिलीज के जो हेड हों, उनके बेसिकली हो सकता है ये बेटे हों या सक्सेसर्स हों, और ये भी पार्टिसिपेट करते हों जो ग्रेट असेंबलीज हैं, फॉर एग्जांपल लिच्छवीज की, जहां पर उन्होंने ऑनर किया उनकी जो एक ब्यूटीफुल कोर्टिसन थी अंबापाली। और ऐसी सच मीटिंग्स में ऐसा लगता है कि राजाज नए और पुराने दोनों बेसिकली बेद करते होंगे जो सेक्रेड टैंक है जिसका नाम है पोखरणी। और ये सारी डिटेल हमें दिखाई देती हैं भद्रशाला जातका में। जो लिच्छवी असेंबली है, ऐसा लगता है उसके पास सॉवरेन पावर थी। ये पनिशमेंट प्रोनाउंस कर सकते थे, चाहे डेथ हो, एग्जाइल हो। इसके अलावा लेकिन जो day to day administrative matters हैं वो इस पूरी असेंबली के बजाय और एक छोटी काउंसिल जिसमें सिर्फ 9 मेंबर शायद हुआ करते थे, वो बेसिकली कैरी आउट करते थे in the name of the larger assembly. क्या इन असेंबलीज में से किसी में भी विमेन का कोई मेंशन है?
नहीं, इन असेंबली में विमेन पार्टिसिपेशन का कोई एविडेंस नहीं मिला है। जो मीटिंग्स हैं संथाग्रा गनाज की, ये जनरली कैसे ऑर्गेनाइज होती होंगी? ड्रम बीट करके, लोगों तक अनाउंस करवा के, उसके बाद वोटिंग हो सकती है पीसेस ऑफ वुड जिनको सलाकास कहा जाता है उनके थ्रू करवाई जाती हो। और जो वोट्स कलेक्ट करता हो फाइनली कि कौन चीफ चुना गया है, कौन डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस पे चुना गया है, उसको कहा जाता था सलाका गहपका, जिसका बेसिकली काम था कि इसको ऑनेस्टी और इंपार्शियलिटी इस पूरी इलेक्शन प्रोसेस को कैरी आउट करवाएं। गनापुर का रिस्पॉन्सिबल थे कि जो मिनिमम कोरम है वो कम से कम प्रेजेंट रहे। इनफैक्ट आज भी आप देखेंगे जो हमारा पंचायती राज सिस्टम है उसमें ग्राम सभा का एक मिनिमम कोरम है कि इतने लोग कम से कम जब प्रेजेंट रहेंगे तभी क्वालिफाई होगी वो असेंबली, वो मीटिंग, और उसमें डिसीजन जो लिए जाएंगे तभी उनको बेसिकली वैलिड माना जाएगा। इन गनाज में ब्राह्मण्स और पुरोहित्स की हो सकता है वो प्रेस्टीज या पोजीशन ना हो जो कि मोनार्कीज या राज्याज में हो, क्योंकि गनाज और संघाज में जैसे लिच्छवीज देख लीजिए या वृज्जीज देख लीजिए, इनमें हमको पुरोहित को कोई गिफ्ट दिया जा रहा हो या ब्राह्मण्स को कोई गिफ्ट दिया जा रहा हो, इन गनाज और संघाज में इसका कोई मेंशन हमें दिखाई नहीं देता। और अम्बत सुत्ता दिग निकाया, उसके बाद ब्राह्मण अम्बत जब कपिल वस्तु विजिट करते हैं, जो कि साक्या असेंबली के जो मेंबर्स हैं वो उनके ऊपर हंसते हैं। इसका मतलब जो हो सकता है ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन हो, उनका रिस्पेक्ट इन गनाज और संघाज में शायद उतना नहीं हो जितना कि राज्याज या मोनार्कीज में देखने को मिलता है। जो गनाज हैं इनका बहुत क्लोज एसोसिएशन क्षत्रियाज के साथ, क्षत्रिया क्लैन के साथ, उनकी फैमिली के साथ देखा गया है। और ये फैमिलीज हो सकता है एक दूसरे से लिंक्ड हो, हो सकता है कि रियल किनशिप टाइज हो या क्लेम्ड बेसिकली किनशिप टाइज हो। तो क्या जितने भी गनाज थे, संघास थे, इसमें सिर्फ क्षत्रिय फैमिली ही कॉन्स्टिट्यूट करती थी इनको? नहीं। जो क्षत्रिय फैमिलीज थी, जो क्लैंस रिप्रेजेंट करते थे रूलिंग इलाइट को या हेरिडेटरी इलाइट को, इसके अलावा बाकी ग्रुप्स जैसे Brahmins, farmers, artisans, wage labourers, slaves, ये सब भी इन प्रिंसिपैलिटीज में, लेकिन क्षत्रिय फैमिलीज के कंपैरिजन में सबॉर्डिनेट पोजीशन में कोएग्जिस्ट करती थी। और ये सबॉर्डिनेशन सिर्फ पॉलिटिकल नहीं था, लेकिन शायद इकोनॉमिक और सोशल भी रहा होगा। बाकी फैमिलीज को, मतलब क्षत्रिय रूलिंग एलीट फैमिलीज के अलावा बाकी फैमिलीज, चाहे ब्राह्मण हो, फार्मर्स हो, आर्टिशियंस हो, किसी भी और क्लास से हो, कास्ट से हो, आपको क्लैन का नेम यूज करने का राइट नहीं दिया जाएगा, ना ही आपको पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन का कोई राइट दिया जाएगा। जैसे उपाली जो बेसिकली एक बागबर हैं जो साक्य टेरिटरी में रहते हैं, और चुंडा जो एक मेटल स्मिथ हैं जो माला टेरिटरी में रहते हैं, ये रूलिंग एलाइट के उन असेंबलीज को अटेंड करने का एंटाइटलमेंट इनके पास नहीं था। जो पावरफुल मोनार्कीज थी या राज्यास थे, वो एक्चुअली लार्ज स्टैंडिंग आर्मीज उस वक्त डेवलप करते थे। उनके पास हमेशा एक परमानेंट कॉर्प्स ऑफ ट्रुप्स रहता था जिनको वो प्रॉपरली रिक्रूट करते थे, ट्रेन करते थे, मेंटेन करते थे कि जब भी वॉर हो उसके लिए वो हमेशा तैयार रहें। लेकिन ऐसी परमानेंट आर्मीज, स्टैंडिंग आर्मीज, ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस क्या गनाज और संघाज में एग्जिस्ट करती होंगी? What do you think? हाँ एंड ना। जैसे लिच्छवीज की बहुत स्ट्रांग आर्मी रही, लेकिन वो स्ट्रांग आर्मी परमानेंट नहीं थी। जब वो आर्मी कॉम्बैट या लड़ाई में एंगेज नहीं होती थी तो सोल्जर्स अपने अपने गांव वापस चले जाते थे, शायद अपनी खेती बाड़ी को संभालने के लिए। और जब उनका चीफ उनको बुलाता था किसी वॉर के लिए, कॉन्क्वेस्ट के लिए, फाइट के लिए, तो सभी लोग वापस असेंबल होके उस स्टैंडिंग आर्मी को कॉन्स्टिट्यूट करते थे। तो परमानेंट फीचर शायद स्टैंडिंग आर्मी इन गनाज और संघाज का ना रहा हो। इसके अलावा जो पैटर्न है लैंड ओनरशिप का, उसमें भी कई डिफरेंसेस दिखाई देते हैं। जैसे क्योंकि क्षत्रिय पॉलिटिकल जो इलाइट थी उनका रूलिंग क्लास पे काफी दबदबा था, तो इस वजह से ऐसा लगता है कि गनाज और संघाज में जो ज्यादातर लैंड थी या लार्जेस्ट लैंड ओनर्स थे वो भी शायद क्षत्रिय पॉलिटिकल इलाइट से ही बिलोंग करते होंगे। जो गना का सबसे बड़ा एसेट कि सब लोग डिस्कशन के थ्रू, असेंबलीज के थ्रू डिसीजंस लेंगे, यही उनकी सबसे बड़ी वीकनेस भी रही। क्योंकि कई बार ऐसा हो सकता है कि जब एक आदमी के बजाय अगर 10 लोग डिस्कशन करके कोई डिसीजन ले रहे हैं तो वो डिसीजन हो सकता है स्लो हो, वो डिसीजन ये भी हो सकता है कि इंटरनल डिसेंशन हो, आपस में डिसएग्रीमेंट्स हो जाएं। और फिर जब बात आ जाए क्विक डिसीजन की, स्ट्रॉन्ग डिसीजंस की, जब अग्रेसिव मोनार्कीज आपके ऊपर अटैक करने की कोशिश कर रही हो, तो हो सकता है कि ये जो कंसल्टेटिव प्रोसेस है डिसीजन मेकिंग की गनाज और संघाज की, ये शायद इतनी इफेक्टिव ना दिखाई दे। जैसे अगर आप देखें ललित विस्तारा में, तो उसमें जो फ्यूचर बुद्धा हैं वो हेवन में बैठे बैठे सोच रहे होते होते हैं कि अब मेरा नेक्स्ट रीबर्थ कहां होगा, और उनके माइंड में क्वेश्चन चल रहा होता है कि किस फैमिली में मुझे बॉर्न होना चाहिए। तो जो बाकी बोधिसत्वा हैं और गॉड्स हैं वो कहते हैं कि लिच्छवीज वैशाली के यहां पे बर्थ नहीं होना चाहिए, क्योंकि शायद वो इतने स्ट्रांग नहीं है, क्योंकि शायद वो मोनार्की नहीं है, राज्य नहीं है, वो एक डिस्कशन के थ्रू अपनी चीजों को चलाते हैं। तो इस वजह से अगर कोई एग्रेसिव या ज्यादा स्ट्रांग मोनार्की होगी तो उसका शायद ये मुकाबला ना कर पाए। जैसे गनाज हैं, जैसे यदुवेज, मालवास, उदिकास, अर्जुनयास, ये कई सारे कॉइन्स जो कि अर्ली सेंचुरीज ऑफ सी को बिलोंग करते हैं उस पे भी इंस्क्राइब्ड हमको दिखाई देते हैं। इसके साथ साथ बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस पे भी। इनफैक्ट जो फोर्थ सेंचुरी सी के चंद्रगुप्त वन है गुप्ता डायनेस्टी के, उनका भी ऐसा लगता है कि उन्होंने एक लिच्छवी प्रिंसेस जिनका नाम था कुमार देवी के साथ बेसिकली मैरिज की, और ये मैरिज उस वक्त के गोल्ड कॉइन्स, क्योंकि गुप्तास के टाइम पे सबसे ज्यादा गोल्ड कॉइन्स बेसिकली पब्लिश हुए, ये गोल्ड कॉइन्स पे क्लियरली मार्क्ड कॉमेमोरेट दिखाई देता है। समुद्रगुप्त, जिनका ये भी नाम है लिच्छवी दोहित्रा, जिसका मतलब है ग्रैंडसन ऑफ द लिच्छवीज, ये इंस्क्रिप्शंस में कई जगह दिखाई देता है। तो इसका मतलब क्लियरली कि लिच्छवीज रफली सेवन सिक्स सेंचुरी बीसी से स्ट्रांग रहे और समुद्रगुप्त के टाइम पे मतलब रफली वन थाउजेंड ईयर्स तक लिच्छवीज एक संघ और गण होने के बावजूद भी काफी स्ट्रांग रहे। लेकिन बाद में ऐसा लगता है अल्टीमेटली कि ये समुद्रगुप्त की मिलिट्री कैंपेन्स रही जिन्होंने जो गनास थे, संघास थे, उनको पूरी तरह वाइप आउट कर दिया, खत्म कर दिया। अगर खत्म नहीं कर दिया तो उनको इतना कमजोर कर दिया, रिड्यूस कर दिया कि पॉलिटिकली उनकी बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस ना बच जाए। और इसका बहुत बड़ा रीजन यही रहा कि उनका जो सिस्टम ऑफ गवर्नेंस है कि एक आदमी की बजाय अथॉरिटेटिव डिसीजन मेकिंग के बजाय कंसल्टेटिव डिसीजन मेकिंग है, डिस्कशन से डिसीजन मेकिंग है, आठ नौ लोग मिलकर डिसीजन लेते हैं जिसमें डिसेंशन हो सकता है, डिले डिसीजन हो सकता है, बेस्ट डिसीजन हो सकता है, आप ना ले पाए। प्लस उनकी जो मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन थी कि इनके पास large standing army permanent troops से नहीं थी। इनफैक्ट जब इनको जरूरत पड़ती थी तब ये अपनी आर्मी को बुलाते थे अपनी खेती बाड़ी अपने घर से। तो ये सिस्टम ऑफ गवर्नेंस और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन और स्लो डिसीजन मेकिंग, डिसेंशन, ये सारे फैक्टर्स हो सकता है ने एक रोल प्ले किया हो अल्टीमेटली इनके खुद के डिमाइस के लिए। और जैसे अगर आप मोनार्कियल स्टेट्स, राज्यास की अगर बात देख लें तो उनके पॉलिटिकल एम्बिशंस हमेशा से यही रहे हैं कि और ज्यादा से ज्यादा अपने एरिया को बढ़ाया जाए, दूसरे स्टेट्स पे, जनपद में, महाजनपद पे कब्जा किया जाए। और इस वजह से मोनार्कियल स्टेट्स की आप वोकैबुलरी देख लें तो बड़े इंटरेस्टिंग वर्ड्स जैसे चक्रवर्ती, चक्रवर्ती सम्राट या सार्वभौमा, ये वर्ड्स हमको दिखाई देते हैं। इसका मतलब कि कहीं ना कहीं मोनार्कियल रूलर्स का हमेशा से यही एजेंडा रहा कि किस तरीके से अपनी टेरिटरी को और एक्सपेंड किया जाए और अपने आप को और ज्यादा पावरफुल एक यूनिवर्सल रूलर के रूप में बेसिकली स्टैब्लिश किया जाए। और किस तरीके से पूरे जम्बू द्वीप, जम्बू द्वीप का मतलब क्या है, पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट, उस पे बेसिकली रूल किया जाए। कई सेंचुरीज के बाद जब ये महाजनपद, जो सोलह महाजनपद की हमने बात की है, इनमें से ये जम्बू द्वीप पे पूरे पे राज किया जाए, ये अल्टीमेटली काफी हद तक सक्सेसफुल। इसमें कौन सा महाजनपद रहा?
मगधा, जिन्होंने जब मगधा के राइज की हम बात करेंगे तो काफी लार्ज एरिया अपनी टेरिटरी के अंदर ले लिया दोस्तों। तो दोस्तों आज का हमारा ये लेक्चर, लेक्चर नंबर 13 जो शुरू हुआ जहां हमने लेक्चर नंबर 12 छोड़ा। आज हमने लिटरेरी सोर्सेज की बात की, आज हमने ये भी बात की कि उन लिटरेरी सोर्सेज में क्या कमियां हैं, कैसे यूज कर सकते हैं। उसके बाद जो 16 मेजर महाजनपद से उसके बारे में आपको बताया, एक एक करके उन महाजनपद के बारे में आपके साथ डिस्कशन हुआ। साथ ही साथ किस तरह की पॉलिटिकल सोशल ऑर्गेनाइजेशंस रही और मोनार्कियल वर्सेस संघ और गण टाइप का जो पॉलिटिकल सिस्टम रहा उसमें क्या डिफरेंसेस रहे, क्या स्ट्रेंथ्स रही, क्या वीकनेसेस रही, आपके साथ काफी डिटेल में डिस्कस किया। जो हमारा अगला लेक्चर होगा, लेक्चर नंबर 14, वो एक्चुअली अब शुरू करेगा पूरी कहानी को जहां से हम लेक्चर नंबर 13 को खत्म कर रहे हैं कि किस तरीके से क्या-क्या वो पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट्स रही जिसकी वजह से मगध का जो महाजनपद था वो सबसे पावरफुल महाजनपद या किंगडम के रूप में उभर कर सामने आया। इसके अलावा जो फॉरेन इन्वेजन्स हुए, चाहे वो मैसेडोनियन इन्वेजन हो, अलेक्जेंडर इन्वेजन हो, चाहे पर्शियन इन्वेजन हो, इसके अलावा अलग-अलग बेसिकली जो सिटीज रही उनके प्रोफाइल्स बेसिकली क्या रहे, उसके अलावा चेंजेस, चाहे सोशल चेंजेस हो, एग्रेरियन चेंजेस हो, कल्चरल चेंजेस हो, वो क्या रहे। और उसके बाद नेक्स्ट फिर लेक्चर में हम बात करेंगे कि जो अर्ली जैनिज्म है, अर्ली बुद्धिज्म है, ये रिलीजन कैसे एग्जिस्टेंस में आए, क्या वो सिचुएशन रही होंगी, सर्कमस्टांसेस रही होंगी, परिस्थितियां रही होंगी, क्या उनके इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स रहे, क्या इंपॉर्टेंट टीचिंग्स रहे, क्या इंपॉर्टेंट उनके इवेंट्स रहे। और इस तरीके से Ancient History, भारत के प्राचीन इतिहास के इस पड़ाव को हम लगातार आगे बढ़ाते जाएंगे। Stay tuned for our next set of videos. Until then, जय हिंद, जय भारत।